Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और वर्ल्ड हिस्ट्री की सीरीज में आज हम पढ़ने जा रहे हैं political philosophies को, जिसमें आज हम स्पेसिफिकली Capitalism को समझेंगे और थोड़ा सा Communism का बेसिक इंट्रोडक्शन लेंगे। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस को नहीं देखा है, so make sure they watch all those previous sessions. Study IQ के चैनल पर जाइए, आपको मेरे नाम से वहां पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं विशाल चौहान, वहां से आप एक्सेस कर सकते हैं मेरे सभी प्रीवियस सेशंस को। Make sure you watch all of them, right. अगर आप पिछले सेशंस नहीं देखेंगे तो आप मेरे पढ़ाने की फिलॉसफी के साथ नहीं जुड़ सकेंगे, आपको नहीं समझ आएगा कि किस तरह हम अपने सेशंस में ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स तो इकट्ठा कर ही रहे हैं, लेकिन हमारा मेन कोर एम्फेसिस रहता है कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर, ताकि अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन में बैठे हैं, भले ही अगर वो कोई एक दिवसीय एग्जामिनेशन हो या UPSC Mains लिखने की बात हो, एग्जामिनर आपको स्टंप ना कर सके। तो make sure you watch all those previous sessions. Sessions हो सकता है थोड़े आपको लेंदी लगे, लेकिन मैं थॉरो रहने की कोशिश करता हूं। आप जैसा भी फील करते हैं मेरे सेशंस के बारे में फीडबैक ज़रूर प्रोवाइड करें। आपको अच्छे लगते हैं सेशन, बुरे लगते हैं session, make sure you provide us with your suitable feedback, right. और कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि जो मैंने सवाल पूछे हैं बीच में, उनके जवाब मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर दीजिएगा। और लाइक कर कीजिएगा अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं, और शेयर कीजिएगा अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक मैं चाहता हूं कि आप मेरी आवाज़ पहुंचाएं। तो शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। आज हमें political philosophies समझनी है, ठीक है, और political philosophies में से भी Capitalism और Communism को उसकी चर्चा करेंगे, कॉन्सेप्ट समझेंगे, राइट। फैक्ट्स के पीछे नहीं दौड़ेंगे हम, क्योंकि अगर आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं मेरे सेशंस को तो मैंने तो आप ठोस तरीके से बात अभी तक तो समझ ही गए होंगे कि फैक्ट्स के पीछे भागने से थॉरो तैयारी नहीं होती, कॉन्सेप्ट तो प्रिपेयर करना ही पड़ेगा। और कॉन्सेप्ट प्रिपेयर करने में मज़ा भी आता है, सब्जेक्ट समझ भी आता है, ठीक है, और इंटरेस्ट भी डेवलप होता है और सेंस भी बनती है। ग्लोबल पर्सपेक्टिव, ग्लोबल पर्सपेक्टिव की हमेशा से मैं बात करता रहा हूं, तो एक ग्लोबल पर्सपेक्टिव जनरेट जो है वो मैं चाहता हूं आपके अंदर हो, आपके सोच में, आपके थॉट प्रोसेस में हो। और मुझे ऐसा लगता है कि जिन जो बच्चे रेगुलरली मेरे सेशंस फॉलो कर रहे हैं वो ग्लोबल पर्सपेक्टिव उनका डेवलप हुआ भी होगा। तो अगर ऐसा हुआ है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मुझे जानकर अच्छा लगता है। आइए शुरू करें। सो, हर बार की तरह, हर सेशन की तरह we will start with a proper introduction. So Capitalism is something which does not need an introduction, right? Capitalism को हम from the very first session, world history का जो पहला सेशन है, मैं तभी से ही Capitalism समझाने की आपको कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। सो Capitalism क्या है?
ठीक है, और कम्युनिज्म क्या है और किस तरह ये एक दूसरे के, इनको परसीव किया जाता है कि एक दूसरे के एंटी है, आज हमें यही समझना है, राइट। लेकिन उससे पहले कुछ एक बेसिक इन स्टेटमेंट्स के माध्यम से कुछ एक बेसिक हम लेने की कोशिश करते हैं, इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो देखिए पहला स्टेटमेंट देखिए क्या लिखा है, द टाइप ऑफ स्टेट्स। आगे पॉइंट यहाँ पर टाइप ऑफ स्टेट्स। अब देखिए बीच में जो है वो एक स्टूडेंट ने मुझे कहा था कि सर हाईलाइट कर दिया कीजिए, अच्छा लगता है, नोट मेकिंग में मदद करता है। ये हाईलाइट जो मैंने टर्म्स की हुई हैं, और आपको लगेगा कि बहुत सारी की होती है, ये कीवर्ड्स या की फ्रेजेस होते हैं, ठीक है। और तैयारी में एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, प्रिपरेशंस के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है इन कीवर्ड्स को समझना, क्योंकि ये कीवर्ड्स आपके शॉर्ट नोट्स बनाने में मदद करेंगे आपकी। यही कीवर्ड्स जो है वो आपको एक जो मेंस में जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें से सेंस निकालने में भी मदद करते हैं। तो कीवर्ड्स को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, बजाय कि पूरा आप पैराग्राफ रटें। अगर आप कीवर्ड समझ लेते हैं, कीवर्ड्स के माध्यम से अगर आप फ्लो चार्ट बनाने की जो है वो एक्सपर्टीज डेवलप कर लेते हैं, तो आपकी आंसर राइटिंग बहुत सुधर जाती है, ठीक है। सो इसके बाद मैं सेशंस वर्ल्ड हिस्ट्री के आंसर राइटिंग पर भी लेकर आऊंगा, ठीक है, घबराइए मत, मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि बच्चे सोचते होंगे कि सर आप पढ़ाए जा रहे हैं आंसर राइटिंग नहीं करा रहे हैं। आंसर राइटिंग भी कराऊंगा, टेंशन मत लीजिए। नाउ पहला पॉइंट देखिए, the types of state that exist exist today and the nature of relation in it, nature of the relation it shares with its citizen has its roots in political philosophy such as socialism, capitalism, communism and democracy. देखिए इस पहले जो पॉइंट है इसका मतलब क्या निकल कर आता है। इस पहले पॉइंट का बिल्कुल बेसिक मतलब ये है कि जिस तरह की गवर्नमेंट स्ट्रक्चर आज मौजूद है, जिस तरह के स्टेट्स आज मौजूद हैं, किस तरह के हैं, मैक्सिमम गवर्नमेंट स्ट्रक्चर जो है वो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक्स हैं, है ना। ड्यूरिंग द ट्वेंटियथ सेंचुरी हमने देखे फासिस्ट रिजीम भी देखे हमने, ठीक है। ड्यूरिंग द ट्वेंटियथ सेंचुरी हमने बहुत बड़े हद तक क्या नजर आई हमें, डिक्टेटरशिप्स भी नजर आई काफी राष्ट्रों में, ठीक है। और ड्यूरिंग एटीन सेंचुरी मोनार्कीज प्रेवलेंट थी, और उससे पहले अगर आप एंशिएंट टाइम तक चले जाएंगे तो मोनार्कीज जो है वो आप स्टेट का आप मान सकते हैं कि जो एक मतलब सिनोनिम, स्टेट का सिनोनिम मोनार्की ही था, ठीक है, अर्ली मॉडर्न पीरियड तक। उसके बाद धीरे धीरे डेमोक्रेटिक रिपब्लिक्स या डिक्टेटरशिप या फासिस्ट रिजीम या अलग-अलग तरह की सरकारें ओवर द पीरियड डेवलप होती रही हैं। तो बिल्कुल बेसिक मतलब हमारा ये समझना है हमें कि सरकारें किस तरह की होती हैं। देखिए अभी मैं हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से पहले पढ़ाता था और अब मैं आपको धीरे-धीरे पॉलिटी के पर्सपेक्टिव से भी पढ़ाना शुरू करूंगा, क्योंकि मैंने आपको बोला था ना पोस्ट इंडिपेंडेंस, इसके बाद पोस्ट इंडिपेंडेंस शुरू करेंगे हम, और पोस्ट इंडिपेंडेंस के बाद मैं पॉलिटी ले आऊंगा।
तो थ्रू आउट पोस्ट इंडिपेंडेंस हमें भारत के संविधान का डेवलपमेंट भी होते हुए देखना है, तो वहाँ पर हमें पॉलिटी समझनी पड़ेगी। इसीलिए मैं political philosophies अभी आपको समझा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि हमने, क्योंकि वर्ल्ड हिस्ट्री खत्म हो गई है, वर्ल्ड हिस्ट्री के टॉपिक्स खत्म हो गए हैं, अब political philosophies समझेंगे ताकि हम पोस्ट इंडिपेंडेंस समझ सकें थॉरली, ठीक है। सो, और पोस्ट इंडिपेंडेंस में बहुत चर्चा रहेगी ये राज्य की, राज्य की क्या भूमिका होती है, क्योंकि पोस्ट इंडिपेंडेंस के साथ साथ ही मैं आपकी पॉलिटी भी चलाऊँगा, मतलब वहाँ से आपकी पॉलिटी की रूट्स, मैंने आपको बोला ना इतिहास से पॉलिटी की रूट्स निकाल कर दूँगा, तो पोस्ट इंडिपेंडेंस से और जो मॉडर्न हिस्ट्री में जो पॉलिटी से रिलेटेड टॉपिक्स हैं उनको हम, उनके हम चर्चा में रखेंगे, उन्हें चर्चा में, राइट। सो रिवाइज करना शुरू कर दीजिए, मॉडर्न हिस्ट्री को रिवाइज करना शुरू कर दीजिए। पाँच सात सेशंस के बाद पोस्ट इंडिपेंडेंस में शुरू करने जा रहा हूं, तो ऐसा ना हो कि जब मैं पोस्ट इंडिपेंडेंस शुरू करूं तो आप बिल्कुल ही ब्लैंक हो, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपके पास जो है वो मॉडर्न हिस्ट्री, इंडिया की मॉडर्न हिस्ट्री की थरो नॉलेज होनी चाहिए, राइट। तो देखिए टाइप्स ऑफ स्टेट, तो मान के चलते हैं डेमोक्रेटिक रिपब्लिक्स जो होती हैं, ठीक है, डिक्टेटरशिप्स होती हैं, फासिस्ट रिजीम होते हैं, मोनार्की होती हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की होती हैं, these are some type of state. उसके अलावा पार्लियामेंट्री सिस्टम, प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी, वो डेमोक्रेसी के टाइप्स हो गए फिर, है ना। लेकिन मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा हमें ये नहीं पढ़ना है कि कितनी टाइप ऑफ स्टेट्स हैं, वो हम पॉलिटी में जाकर पढ़ेंगे। हमें political philosophy को समझना है, हमें ये समझना है कि जो भी, जिस भी तरह की सरकार है, ठीक है, जो भी स्टेट है, जिस भी तरह की सरकार है, उसका उसकी जनता के साथ, ठीक है, उस सरकार का उसकी जनता के साथ कैसा रिलेशन है, ये हमें समझ आता है किससे, political philosophy से, ठीक है। Has its roots in political philosophy, और राज्य का जनता से कैसा रिलेशन है हमें समझाते हैं किस तरह की political philosophies of capitalism, political philosophy of communism, political philosophy of socialism, political philosophy of democracy, ठीक है। तो दैट मीन्स ये कि हमें Capitalism, Communism, सोशलिज्म, डेमोक्रेसी को डिटेल में समझना पड़ेगा, तब जाके हमें पता चलेगा कि एक राज्य प्रेजेंट डे, प्रेजेंट डे जो सिनेरियो है, ठीक है, मॉडर्न वर्ल्ड जो है पूरे, पूरी धरती में प्रेजेंट डे में राज्य का अपनी जनता के साथ क्या रिलेशन है। तो उसके लिए हमें इतिहास से उठाना पड़ेगा ऑब्वियसली, क्योंकि मैंने बोला है कि प्रेजेंट में आपको कुछ भी समझना है, जड़ें आपको इतिहास से लेकर आनी पड़ेगी। दैट मीन्स Capitalism का थ्रू आउट हिस्ट्री में जो डेवलपमेंट हुआ है, Communism का डेवलपमेंट इतिहास मतलब ऐतिहासिक डेवलपमेंट कैसे हुआ, सोशलिज्म का ऐतिहासिक डेवलपमेंट कैसे हुआ और डेमोक्रेसी का ऐतिहासिक डेवलपमेंट कैसे हुआ, हमें वो historical development of these four political philosophies समझना पड़ेगा, ताकि हम प्रेजेंट डे में स्टेट और सिटीजन के बीच का रिलेशन समझ सकें। तो अभी मैं आपको पकाऊँगा नहीं स्टेट के, स्टेट को एक्सप्लेन करके, सिटीजन को एक्सप्लेन करके, क्योंकि वो फिर पॉलिटी का मैटर है, उसको हम वहाँ अभी मैं आप मान के चला चल रहा हूँ कि आपको राज्य और जो जनता होती है उसका मतलब पता है, राइट? सिटीजन कौन है और राज्य कौन है। और ये कोई बड़ी बात भी नहीं है, सिटीजन किसी एक नेशनैलिटी में रहने वाला कोई एक व्यक्ति को आप सिटीजन कहते हैं, राइट? तो हम पहुँचेंगे वहाँ तक भी, ऑफिशियल डेफिनेशंस वगैरह भी लेंगे, राइट? तो हमें सबसे पहले हमने ये एस्टेब्लिश किया कि हमें Capitalism, Communism, सोशलिज्म, डेमोक्रेसी को समझना पड़ेगा ताकि राज्य और जनता के बीच का रिलेशन हम समझ सकें, ठीक है? ये पहली स्टेटमेंट हमें इतना बता गई। अच्छा जी, नेक्स्ट देखिएगा, लिटरली, अब शाब्दिक अर्थ देखते हैं political philosophy का लिटरल मतलब क्या है। अब हम डिफाइन करना शुरू करते हैं political philosophy को। Is the study of fundamental questions about state, government, politics, liberty, justice and the enforcement of legal code by authority. देखिए, हम सब इंसान हैं, अगर आप ये वीडियोस देख रहे हैं तो आप इंसान हैं। हो सकता है कि कोई अपने पेट्स को भी वीडियोस दिखा रहा हो, है ना? तो अगर कोई पेट समझ पा रहा है तो इंसान एंड अदर ऑर्गेनिजम्स, राइट? बहुत बेकार जोक था, बट चलो, हम सब इंसान हैं तो, और हम सब जो है वो किसी ना किसी राष्ट्र में रहते हैं, ठीक है? वो, वो जो जिस भी राष्ट्र में रहते हैं उसकी गवर्नमेंट का कोई ना कोई टाइप होगा। अभी हम किस कितनी टाइप की गवर्नमेंट होती है उसमें नहीं उतरेंगे, लेकिन हम अज्यूम करते हैं कि हम किसी ना किसी राष्ट्र में रहते हैं और हम किसी ना किसी गवर्नमेंट के अंडर रहते हैं, यानी हम हर एक इंसान के ऊपर एक अथॉरिटी, एक सरकारी अथॉरिटी मौजूद है। क्या ये मानना सही रहेगा? किसी ना किसी तरह की तो है ही, ठीक है। लेकिन सवाल ये यहाँ पर ये उठता है कि एक इंसान जब पैदा होता है तो उस बच्चे को क्या उस बच्चे को जो है वो पता होता है कि उसके ऊपर कोई अथॉरिटी है? नहीं ना। उस बच्चे को इवेंचुअली रियलाइजेशन होता है कि यार मेरे ऊपर, मैं मान लीजिए जर्मनी में पैदा हुआ हूँ और मेरे ऊपर जर्मन सरकार, मतलब मैं जर्मन सिटीजन हूँ और मैं जर्मन सिटीजन हूँ, दैट मीन्स मेरे ऊपर जर्मन सरकार है, ये जर्मन स्टेट है। सेम गोज फॉर इंडिया, कोई इंडिया में पैदा हुआ है तो इंडियन गवर्नमेंट है ऊपर, राइट? उसकी नेशनैलिटी, उस व्यक्ति की नेशनैलिटी डिफाइन हो जाती है। लेकिन क्या इंसान नेचुरली, अगर आप नेचुरली देखेंगे इंसान को, तो क्या नेशनैलिटी होना हमारी कुदरत का हिस्सा है? एज एन, क्योंकि ये नेशनैलिटी, ये सब चीज़ें तो आप हद से हद मान के चलिए कि चार नहीं तो पाँच हज़ार साल पुराना कॉन्सेप्ट है।
धरती पर होमो सेपियंस डेवलप हुए, लेकिन जो होमो जो जीनस है वो तो 20 लाख सालों से है, लगभग 20 लाख सालों से, और उससे पहले जो आदि मानव है वो 50 लाख सालों से है, ठीक है। और ये जो पूरा स्टेट का कॉन्सेप्ट है तो 5000 सालों में डेवलप हुआ है धीरे धीरे, और मॉडर्न टाइम्स में उसमें बहुत रैपिड जो है वो डेवलपमेंट हुआ है throughout eighteen century, nineteen century, twenty and now twenty first. So it would be safe to say कि पिछले दो या तीन हजार सालों में जो प्रेजेंट डे मॉडर्न सोसाइटी है वो पिछले दो या तीन हजार सालों का कल्मिनेशन है, लेकिन उससे पहले का जो 20 लाख सालों का या उससे भी पहले 50 लाख सालों का जो कलेक्टिव एवोल्यूशन है इंसान का, क्या इस क्या इस अथॉरिटी के नीचे रहने के लिए डेवलप हुआ है इंसान का ब्रेन? ऑब्वियसली नहीं हुआ। एक साइड 50 लाख सालों का एवोल्यूशन और एक साइड 5000 सालों का। तो पॉइंट मेरा ये है, घुमावदार बात मैंने करी, लेकिन मैं चाहता हूं सोचना शुरू कीजिए, इस तरह भी सोचना शुरू कीजिए कि 50 लाख सालों का एवोल्यूशन है और पिछले डेढ़ सौ, दो सौ साल या पिछले 500 सालों में जो ये मॉडर्न अथॉरिटेटिव जो रिजीम क्रिएट हुए हैं, ठीक है, जो देश बनने का जो ये पूरा सर्कल तैयार हुआ है, ठीक है, मतलब कंट्रीज नेशनैलिटी का जो कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ है, इंसान तो इसके लिए बना ही नहीं है, राइट। तो ये अथॉरिटी क्यों डेवलप हुई, कैसे डेवलप हुई, किसने डेवलप, किसने कह दिया? अच्छा चलो इस तरह पुट करता हूं मैं। मान लीजिए आज आपके दिमाग में एकदम, एकदम से ख्याल आता है कि मैं क्यों मानूं कि मैं किसी, किसी पर्टिकुलर, किसी आमुख देश का नागरिक हूं, मैं क्यों मानूं कि मेरे ऊपर कोई सरकार है, है ना। इसको वैसे अनार्किज्म कहा, अनार्किज्म तो नहीं, लेकिन निहिलिज्म और अनार्किज्म के साथ आप जोड़ सकते हैं। धीरे धीरे हम पहुंचेंगे कि इसको एक्चुअली में किस तरह डिफाइन किया गया है। ये कोई आज मेरा नया ख्याल नहीं है, यही ख्याल जो है वो एटीन, सेवनटीन्थ, नाइनटीन सेंचुरी के फिलोसफर्स का भी रहा होगा, ठीक है। लेकिन एक ये मुद्दा है कि हम क्यों माने कि हमारे ऊपर अथॉरिटी है। इस सवाल का जवाब आपको ढूंढना है थ्रू आउट, ठीक है। और एक बिल्कुल हमें प्रॉपर आंसर क्रिएट करना है, क्योंकि ये बहुत स्ट्रांग सवाल है कि मैं किसी एक इंडिविजुअल किसी की अथॉरिटी क्यों माने, राइट। मैं किसी को डिस्टर्ब नहीं कर रहा, मैं एक सर्टेन पैच ऑफ लैंड पे या एक सर्टेन, सर्टेन जो है वो नेचुरल एनवायरनमेंट में, एक सर्टेन जो है वो बायोस्फीयर में या इकोलॉजी में आराम से रह रहा हूँ, ठीक है। मैं किसी को डिस्टर्ब नहीं कर रहा, मैं किसी की अथॉरिटी को क्यों मानूं? एक ये बहुत इंपॉर्टेंट ह्यूमैनिटेरियन सवाल है, ये ह्यूमनिज्म का, ठीक है, इंडिविजुअलिज्म का क्वेश्चन है। और ये जो ह्यूमैनिटेरियन और इंडिविजुअलिज्म के जो कॉन्सेप्ट हैं, मैंने आपको बताया था कि एज ऑफ एनलाइटमेंट में निकल के आए, रेनेसांस के बाद ही इन, इंसानों की इतनी हिम्मत हुई, ठीक है, मतलब इंसानों की इतनी हिम्मत हुई कि ये सवाल ओपनली पूछ सकें। आज मैं एक ओपन प्लेटफॉर्म पे ये सवाल पूछ रहा हूं, ये मेरे को दी हुई फ्रीडम है, सरकार द्वारा दी हुई फ्रीडम है, राइट। सरकार मुझे फ्रीडम प्रोवाइड कर रही है कि मैं ओपनली इस तरह का विचार रख सकता हूं।
अगर आप मिडिवल टाइम्स में चले जाएं और अगर आप खुले में इस तरह का ओपन मंच में अगर इस तरह का विचार रखें तो कुछ ज्यादा समय नहीं लगेगा आपको एग्जीक्यूट करने में, राइट। तो ये जो मॉडर्न philosophies क्रिएट हुई हैं, जो मॉडर्न सोसाइटी प्रिपेयर हुई है, जिसमें थॉट है, लिबर्टी है, समझ रहे हैं, यहां पर एक पॉइंट आया ना, लिबर्टी है। ये जो, ये लिबर्टी क्यों है, लिबर्टी किस चीज से है, ये जो फंडामेंटल क्वेश्चंस है ना, ठीक है, इनको समझने की जो पूरी स्टडी, इसका पूरा ब्रांच ऑफ जो है वो ह्यूमैनिटीज है, उसको आप political philosophy कहेंगे। फिलोसफी का सबसेक्शन होगा ये, ठीक है, जिसमें हम ऐसे फंडामेंटल क्वेश्चंस के जवाब ढूंढेंगे कि राज्य क्या है, स्टेट क्या है, ठीक है, मेरे ऊपर किसकी अथॉरिटी है, क्यों है मेरे ऊपर किसी की अथॉरिटी, मैं क्यों मानूं अब किसी की अथॉरिटी को, ये फंडामेंटल क्वेश्चंस है। और अगर अथॉरिटी है तो वो किस तरह काम करेगी, किस तरह काम नहीं करना चाहिए, क्या करना सही रहेगा उस अथॉरिटी का, क्या करना नहीं सही रहेगा, क्योंकि मास पॉपुलेशन के ऊपर उस अथॉरिटी को जो है वो एक बेनेवोलेंट शासन करना है। और ये कंस-, ये, ये कंडीशन है कि बेनेवोलेंट ही होना चाहिए शासन, क्योंकि अगर शासन डिस्पॉइटिक है तो वो शासन नहीं है ना, वो कुशासन है। और ऐसी स्टेट का ज्यादा समय तक टिके रहना जनता जो है वो नहीं टिकने देगी, राइट। सो जनता के अधिकार धीरे धीरे हम समझेंगे। सो गवर्नमेंट, नेक्स्ट देखिएगा गवर्नमेंट की जो गवर्नमेंट है उसके फंडामेंटल क्वेश्चंस की सरकार क्या है, सरकार किस तरह की होनी चाहिए, सरकार के क्या काम होने चाहिए, सरकार की क्या जिम्मेदारियां हैं, सरकार की क्या मतलब शक्तियां हैं, ये सारी चीजें फंडामेंटल क्वेश्चंस हैं। पॉलिटिक्स, फंडामेंटल क्वेश्चन पॉलिटिक्स के, लिबर्टी, जस्टिस के, जस्टिस क्या है, जस्ट किसे आप जस्टिस कहेंगे। मान लीजिए किसी ने आपका सर फोड़ दिया, तो जस्टिस की एक डेफिनेशन तो ये भी बोलती है टिट फॉर टैट, आंख के बदले आंख का जो रूल है, इसके हिसाब से तो आपको उस व्यक्ति का सर फोड़ देना चाहिए जो कि शरिया में है, ठीक है। दैट मीन्स अगर आप, आप अगर विक्टिम हैं तो विक्टिम की सेटिस्फेक्शन देना जस्टिस का एक, जस्टिस देने वाली अथॉरिटी, देख रहे हैं यहां पर अथॉरिटी वर्ड पर मैं जोर डालता जाऊंगा अब। और यही सवाल है कि जस्टिस देने वाली अथॉरिटी कौन है। मान लीजिए कल को आपका कोई सर फोड़ जाता है, तो क्या ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने लिए जस्टिस लें या कोई और अथॉरिटी आपको जस्टिस दिलवाए, राइट। या आप ये मान लें कि आपको कुछ नहीं चाहिए, आप, आपका किसी ने सर फोड़ दिया, सर फोड़ दिया एक एग्जाम्पल है कि आपको जो है वो हानि करी किसी ने, अब वो हानि साइकोलॉजिकल थी, किसी तरह की मटेरियलिस्टिक थी, फिजिकल हानि थी, राइट। आपकी किसी ने हानि करी, आपको किसी तरह का नुकसान पहुंचाया किसी ने, अब क्या आप जस्टिस चाहते हैं, और जस्टिस और रिवेंज में डिफरेंस, ठीक है, आप जस्टिस चाहते हैं कि आप रिवेंज चाहते हैं, या रिवेंज को ही आप जस्टिस कहेंगे? ये जो फंडामेंटल क्वेश्चंस हैं ये political philosophy के अंडर आते हैं।
ठीक है। और हमें इतना डीप में नहीं घुसना अनलेस आप ऑप्शनल पीएसआईआर लेकर चल रहे हैं। और जीएस टू के लिए जब आप समझेंगे तो वहां पर मैं इन political philosophies को, क्योंकि जब मैं कॉन्स्टिट्यूशन समझाऊंगा तो ये चीजें हम डिटेल में समझेंगे, ठीक है। जस्टिस का मतलब क्या है, लिबर्टी, पॉलिटिक्स, गवर्नमेंट, स्टेट क्या है। लेकिन ये मैं डिफाइन कर रहा हूं कि political philosophy में होता क्या है। तो political philosophy is what? Study of fundamental questions about state, government, politics, liberty, justice and the enforcement of legal code. अब ये जो political philosophy है, अब यहां पर ना बहुत ध्यान रखना है, एक बहुत ध्यान में रखनी है आपको बात कि ये सारे के सारे जो मॉडर्न आइडियाज हैं, ये सारे के सारे जो मॉडर्न आइडियाज हैं, इन पर अगर कोई थीसिस लिखता है या कोई रिसर्च करता है तो उसको क्रेडिबिलिटी प्रोवाइड करती हैं यूनिवर्सिटीज, और यूनिवर्सिटीज को बैक करती हैं सरकारें। मान लीजिए कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटीज हैं, या अन्य जो बड़े ताकतवर राष्ट्र, France, Germany, Britain, US, Japan, Russia, China, इनकी जो ताकतवर यूनि-, मतलब ये ताकतवर राष्ट्रों की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, भारत भी इंक्लूड कर लीजिए, इन यूनिवर्सिटीज़ में जो प्रोफेसर्स हैं या वहाँ का जो सिलेबस है, वहाँ का जो पीयरेज है, वो किसी की थीसिस को अप्रूव करके उस आइडिया को जो है वो क्रेडिबिलिटी प्रोवाइड करेगा और वो फिर इंप्लीमेंट होता है। So political philosophy is again an idea, political philosophy idea है और ये एंशिएंट समय से चला आ रहा है। इसको क्रेडिबिलिटी मॉडर्न फिलोसफर्स ने दी, या मॉडर्न जो मतलब सिस्टम था एजुकेशन बांटने का, ठीक है। तो पॉइंट मेरा ये भी है, क्योंकि देखिए political philosophy में मान के चले हुए हैं कि एक लीगल कोड है और एक अथॉरिटी है, ठीक है। तो जब आप political philosophy पढ़ेंगे ना, तो आप ये नहीं अज्यूम करेंगे कि मैं किसी, किसी की भी सोवरेनिटी नहीं मान सकता, मैं खुद जो है वो मतलब अपना मालिक मैं खुद हूं, मेरा कोई मालिक नहीं है, नॉट इवन गॉड। क्योंकि जब गॉड मालिक होता है तो फ्यूडल सिस्टम आ जाता है हमारा, तो वो मिडिवल पीरियड्स हैं, ठीक है। समझाऊंगा आपको कैसे, लेकिन यहां पर देखिए स्टेटमेंट में आपको क्लियर हो जाता है। एक बार मैं फिर से पढ़ते हैं स्टेटमेंट, थोड़ा क्लियर कर देते हैं यहां पर ग्राउंड, ठीक है। स्टेटमेंट को पढ़िएगा, देखिए लिखा है यहाँ पे, literally political philosophy is the study of fundamental questions about the state, government, politics, liberty, justice and the enforcement of legal code by authority. तो यहां पर अज्यूम करके चला जा रहा है कि अथॉरिटी है। सो जब मैं इस या, यानी कि political philosophy को डिफाइन जब मैं कर रहा हूं इस स्टेटमेंट से, तो मैं अज्यूम कर रहा हूं कि अथॉरिटी है, राइट। लेकिन यहां पर लिबर्टी टर्म आ जाती है, सो दैट मींस मैं ये भी क्वेश्चन कर सकता हूं कि अथॉरिटी को मैं क्यों फॉलो करूं, मैं क्यों किसी की अथॉरिटी को मानूं। समझ रहे हैं आप? थोड़ा सा कंफ्यूजिंग आपको लगेगा, लेकिन ये जरूरी है। आप थोड़ा सा दिमाग पर प्रेशर डालिए, सोचना शुरू कीजिए। और ये जो कंफ्यूजन है ना, अभी एक सेशन में या दो सेशन में क्रिएटेड रहेगी। मैंने तभी बार-बार बोलता हूं ये सीरीज है, ठीक है। ये कोई ऐसा नहीं है, कोई फ्लैश सेशन नहीं है कि आपने कोई सेशन लिया और तुरंत जो है वो फैक्ट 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 आपके दिमाग में जो है वो डल गए और आप you are good to go. नहीं, मेरे सेशंस टारगेटेड हैं ऐसे स्टूडेंट्स के लिए जो थॉरली फॉलो करना चाहते हैं कॉन्सेप्ट को। और अगर देखिए आज का सेशन बहुत ज़्यादा कंसेप्चुअल होने जा रहा है और मैं बहुत सारी जो है वो इस तरह की कंसेप्चुअल बातें करने जा रहा हूँ। सो अगर आप फैक्ट्स ढूंढ रहे हैं तो अभी आप इस सेशन से बाहर निकल सकते हैं, क्योंकि थोड़ा और अगर आप इंडल्ज हो गए तो ऐसा मत बोलिएगा मुझे कि सर ने टाइम वेस्ट कर दिया। अगर आप थॉरली कॉन्सेप्ट समझना चाहते हैं चीज़ों का, मतलब समझ रहे हैं political philosophy का कॉन्सेप्ट समझना चाहते हैं, तो आगे की जर्नी मेरे साथ कीजिए, क्योंकि ये पाँच सात सेशंस जो political philosophy के, इसमें मैं सब कुछ समझाऊँगा। Capitalism क्या है, Communism क्या है, कार्ल मार्क्स क्या था, कार्ल मार्क्स ने किस तरह Communism को, दास कैपिटल में क्या लिखा है, सब कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में क्या लिखा है एक्सप्लेन करूँगा। उसके बाद लिबरलिज्म क्या है, सोशलिज्म क्या है, फेमिनिज्म क्या है, यूटिलिटेरियनिज्म क्या है, इन सारे political philosophy को, ठीक है, ये सारे जो है वो इन सारे दर्शन से आपको मैं अवगत करवाऊँगा। सो जुड़े रहिए अगर आपका इंटरेस्ट है तो, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। अगर आप एक्चुअली में Mains लिखना चाहते हैं तो ये सब कॉन्सेप्ट समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और अगर आप Mains नहीं लिखना चाहते, केवल Pre के लिए तैयार करना चाहते हैं, तो अभी आप इस सेशन से बाहर निकल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। Now it is ethics applied to a group of people and discuss is how a society should be set up and how one should act within a society. देखिए यहां पर सवाल है political philosophy में क्या चीज जो है वो सेटअप, क्या चीज डिसाइड की गई है, डिस्कस की जाती है पहले, डिस्कशन से कंक्लूजन निकलते हैं और फिर कंक्लूजन्स को सॉलिडिफाई कर दिया जाता है, ठीक है। सो सोसाइटी कैसे सेटअप होनी चाहिए और एक व्यक्ति को सोसाइटी में कैसे रहना चाहिए, यहाँ पर दो चीजें मानकर चली जा रही है। पहली चीज कि अथॉरिटी तो है, यानी आप खुद के अपने मालिक नहीं हैं, आपके ऊपर कोई ना कोई एक अथॉरिटेटिव शक्ति है। दूसरी चीज यहां पर माने जा रहा है कि आप सोसाइटी में रह रहे हैं, आप सोसाइटी से बाहर नहीं हैं, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति अथॉरिटी नहीं मान रहा है तो ऑब्वियसली सोसाइटी से बाहर है, सिंपल सी बात है। भारत में जो साधु हैं, क्या वो किसी अथॉरिटी को मानते हैं? वो कहते हैं कि हमारा को हमारे ऊपर केवल एक परमात्मा है, ठीक है, वो किसी भी सरकार किसी की भी अथॉरिटी नहीं मानते, लेकिन वो इंटरनेशनल लॉ से बंधे हुए हैं, तो वो बॉर्डर्स जो हैं वो क्रॉस नहीं कर सकते। जैसे नानक ने भारत से, जो नानक की उदासियां हैं उसमें नानक जो है वो भारत से निकलकर सेंट्रल एशिया तक भी जो है वो उन्होंने मूव किया, ठीक है, मक्का मदीना हर जगह गए। तो आज अगर कोई व्यक्ति, मान लीजिए आप में ही ये चेतना जागती है कि मैं सभी इंपॉर्टेंट धार्मिक स्थानों में जाकर जो है वो मत्था टेक कर आऊं, या वहां पर जाकर जो है वहां के political फिलोसोफर से वार्तालाप कर कर आऊं, या रिलीजियस फिलोसोफर से वार्तालाप कर कर आऊं, तो क्या आपको इंटरनेशनल बॉर्डर्स क्रॉस करने दिए जाएंगे? नहीं, राइट। सिर्फ आपकी इच्छा पर नहीं, आप एक पूरे प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ेगा। हो सकता है आपको परमिट मिल जाए, लेकिन एक अथॉरिटी के अंडर आपको रहना पड़ेगा। सो दो चीजें यहाँ पर आपको मान, मान के चलनी पड़ेगी कि आप एक सोसाइटी का हिस्सा हैं और आपके ऊपर एक अथॉरिटी है। और क्योंकि देखिए इंसान सोशल जानवर है, ये बात आज समझ आएगी, आज से थोड़े थोड़े दिनों बाद, कुछ सेशंस बाद समझ आ जाएगी आपको। इंसान एक सोशल जानवर है, बगैर सोसाइटी के इंसान रह सकता है, राइट। लेकिन जो आइडियल कंडीशन है, जनरल पॉपुलेशन की बात करते हैं ना हम, एक्सेप्शंस हम एक्सट्रीम्स को क्यों लें, ठीक है। जो आइडियल पोजीशन है उसमें इंसान जो है वो एक सोसाइटी में रहता है, राइट। और अगर सोसाइटी में रह रहा है तो इंसान एक दूसरे को खा ना जाए, इसके लिए कोई अथॉरिटी होना जरूरी है, यानी स्टेट का होना जरूरी है, ठीक है। ये इसलिए जरूरी लगता है कि कहीं इंसान, समझ रहा, कारण ये है स्टेट के होने का कारण ये है कि इंसान इंसान की हानि ना करे, है ना। यानी कि कोई एक लीगल कोड हो जिसके तहत ध्यान रखा जाए कि एक इंसान दूसरे इंसान की किसी भी तरह की हानि ना करे, उस लीगल कोड को एनफोर्स किया जा सके। राज्य का काम यह है कि लीगल कोड बनाना है, लेजिस्लेशन, उस लीगल कोड को एनफोर्स करना है, एग्जीक्यूशन, और फिर जुडिशरी, फिर उसके बाद जो है वो ध्यान रखना है कि अगर कोई कंप्लेंट लेकर आए कि किसी ने अगर लीगल फोर्स को एनफोर्स करते हुए ये गलती करी या ओवर यूज करा, ओवर स्टेप करा अपनी बाउंड्रीज को, तो उसको सजा दी जा सके, ठीक है। तो ये आगे मैं बताऊंगा कि किस political थिंकर ने ये एक स्टेट के ये तीन हिस्से डिफाइन किए हैं, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूशनरी और जुडिशरी, राइट। अगर आपको पता है, वैसे मैंने बताया है किसी एक सेशन में, ठीक है, अगर आप जानते हैं तो तुरंत कमेंट में मेंशन कीजिएगा उसका नाम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आई होप आपको समझ आया होगा कि political philosophy क्या है। नाउ नेक्स्ट चीज आती है इंडिविजुअल राइट्स। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इंडिविजुअल राइट्स। स्टेट इंडिविजुअल, ये स्टेट राज्य वाला स्टेट नहीं है, ये स्टेट है बताते हैं। Individual rights state explicitly the requirements for a person to benefit rather than suffer from living in a society. अब देखिए, मैंने कहा कि आपको अज्यूम करके चलना पड़ेगा कि आप एक सोसाइटी में रहते हैं, ठीक है। तो आप कहेंगे कि मैं, हम पे जो है वो कंपल्शन क्यों हो, है ना। किसी कोई एक ऐसा हो सकता है व्यक्ति जिसके मन में ये ख्याल आए कि मुझ पे कंपल्शन क्यों है कि मैं सोसाइटी में ही रहूं, वो तो मेरी मर्जी है ना, मैं सोसाइटी में रहना चाहता हूं या नहीं, ठीक है। तो हम उससे पूछेंगे भैया ऐसा ख्याल आपके मन में क्यों आया, राइट। तो जवाब दो हो सकते हैं, या तो उसके, उस व्यक्ति के मन में यह वहम होगा कि सोसाइटी में रहने से उसका नुकसान होगा, ठीक है, या तो वो व्यक्ति जो है वो अपने मन का इतना मालिक है कि उसको फर्क नहीं पड़ रहा, वो सोसाइटी में रहे, जिस तरह सोसाइटी में रहकर भी वो खुश है, वो सोसाइटी के बगैर रहकर भी खुश है, ऐसे भी व्यक्ति हो सकता है। लेकिन मोस्टली फियर ये है कि सोसाइटी में रहने से कहीं उसका घाटा ना हो। तो सोसाइटी में रहने से किसी व्यक्ति का घाटा ना हो, केवल फायदा हो, इसीलिए सोसाइटी में रहने वाले हर व्यक्ति के लिए इंडिविजुअल राइट्स जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं। और वो इंडिविजुअल राइट क्या है? वो है right to life, liberty, property, pursuit of happiness, free speech, self defence. देखिए एक्सप्लेन करता हूं एक एक, समझ आया आपको? सोसाइटी में इसलिए सोसाइटी में रहना बेनिफिशियल होना चाहिए। मान ली सोशल स्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए कि एक व्यक्ति का सोसाइटी में रहना बेनिफिशियल हो, अदरवाइज वो व्यक्ति उस सोसाइटी को छोड़ के ना चला जाए, है ना। तो एक व्यक्ति सोसाइटी में रहे, उसका बेनिफिट हो, घाटा ना हो, इसके लिए उस व्यक्ति को इंडिविजुअल राइट दिए गए, जो कि सबसे पहला है राइट टू लाइफ, यानी उसको जीने का हक है। ऐसा ना हो कि कल को आप किसी अथॉरिटी आकर बोले कि आपको जीने का हक नहीं है, आपको हम मार देते हैं। जैसे नाजी जर्मनी में हॉलोकॉस्ट हुआ, वहां की जनता को, बेशक पोलैंड की जनता को ऑक्यूपाई किया गया, लेकिन उन्होंने डिसाइड किया कि वो जिएंगे या मरेंगे। सो राइट टू लाइफ भी आपका है। तो यहां पर घुमा के सवाल बनता है, अगर राइट टू लाइफ मेरा है तो ये मेरा राइट है कि मैं अपनी लाइफ को एंड भी कर लूं, राइट। सो ये भी एक बहुत रोचक मामला है सुप्रीम कोर्ट का, समझाऊंगा आगे कभी। नेक्स्ट चीज है लिबर्टी। राइट टू लाइफ समझ आया ना, जीने का हक है आपको, कोई आके आपसे ये नहीं कह सकता कि आप इस तरह नहीं जिएंगे, ये नहीं खाएंगे, ये नहीं पिएंगे, ये खाएंगे नहीं, ये पिएंगे नहीं, इसके लिए अलग कानून है, ठीक है। घुसेंगे हम उन सब में भी, आर्टिकल 25, 26 क्या बोलते हैं, इन सब चीज़ों को भी समझेंगे, धर्म से रिलेट करेंगे उन चीज़ों को, ठीक है। बट राइट टू लाइफ यानी जीने का हक, आपसे कोई जीने का हक नहीं छीन सकता। कैसे जीना है उसके लिए अलग कानून है, वो भी अथॉरिटी डिसाइड करेगी कि हमारे, हमारे राज, राष्ट्र में रहना है तो ऐसे जीना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ है लिबर्टी, आज़ादी होनी चाहिए। अभी जैसे मैं अपने, अपने जो भी ख्यालात हैं उनको मैं खुल के प्रेजेंट कर रहा हूं ओपन मंच में, सो ये सरकार द्वारा, भारतीय सरकार द्वारा दी गई मुझे लिबर्टी है, ठीक है, फ्रीडम दी गई है मुझे, राइट, और आज़ादी दी गई है कि मैं मजबूर नहीं हूं। कल को कोई आके मुझे नहीं कह सकता कि बंधुआ मजबू-, मजदूरी करो या तुमको हमने खरीद लिया, ठीक है, मैं स्लेव नहीं हूं किसी का, राइट। नेक्स्ट चीज प्रॉपर्टी का राइट। अब कई सारे राष्ट्रों में ऐसा कानून रहा है, कुछ ने हटा दिया, कई जगह है भी, कि हर एक व्यक्ति का अधिकार है, इंडिविजुअल राइट है कि वो प्रॉपर्टी एक्वायर करे। अब वो फंडामेंटल यानी एनफोर्स्ड बाय स्टेट है या नहीं, वो चर्चा का विषय है, ठीक है, करेंगे आगे उसकी चर्चा। नेक्स्ट चीज परसूट ऑफ हैप्पीनेस, यानी हर एक व्यक्ति का इंडिविजुअल राइट है कि जो उसे खुशी प्रदान करता है वो काम वो करे।
ठीक है, अनलेस वो काम किसी और की खुशी को, किसी और या किसी सोसाइटी, अ, किसी सोसाइटी के किसी तबके को जो है वो उनकी भावनाओं को, उनकी चेतना को हानि ना पहुंचाता हो, राइट, नॉट जस्ट भावनाएँ बट किसी तरह की फिजिकल या मॉनेटरी लॉस ना देता हो किसी को, तो आप कानून के एक स्ट्रिक्ट, नॉट स्ट्रिक्ट लेकिन एक कानून के एक सहज धारे, दायरे में रहकर आप अपने हैप्पीनेस, हैप्पीनेस को परसू कर सकते हैं, यानी जो चीज़ आपको खुशी देती है उसको आप परसू कर सकते हैं। तो परसूट ऑफ हैप्पीनेस, यूएस का जो संविधान है, उनका जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा रखता है परसूट ऑफ हैप्पीनेस। भारत में परसूट ऑफ हैप्पीनेस वाला भी फंडा लागू नहीं हुआ, क्योंकि भारत का कॉन्स्टिट्यूशन बहुत ज़्यादा सोशलिस्टिक अप्रोच रखता है, बहुत ज़्यादा यूटिलिटेरियन है। बताऊँगा मैं आपको क्यों, क्योंकि भारत गरीब था, यूटिलिटेरियन, यूटिलिटेरियनिज्म जो है वो नेसेसिटी थी उस समय भारत की। भारत इंडस्ट्रियल नेशन नहीं था उस समय, या आज भी खुलकर आप नहीं कह सकते कि भारत डेवलप्ड है, राइट, क्योंकि कमियाँ हैं अभी, हमारी सोसाइटी उभरी नहीं है। बहुत सारी जगहों पर आप देखेंगे कि लोग हैप्पीनेस को परसू नहीं कर रहे, people are trying to just meet their ends, right, वो किसी तरह जीवन का गुजर बसर कर रहे हैं, ठीक है। मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन भारत में वो जिस, आज अगर आप किसी भी, आपसे ही मैं सवाल पूछता हूं, जो आप कर रहे हैं क्या आप ऐसा करना चाहते हैं या आपके हालात ऐसे हैं कि करना पड़ रहा है, ठीक है, या अपने आसपास जो भी लोग हैं, जो भी वो जिस भी पेशे में हैं, जिस पेशे को वो परसू कर रहे हैं, तो उनसे कारण पूछिएगा, क्या उनकी इच्छा है, क्या वो खुशी दे रहा है उनको, या केवल सर्वाइवल की मतलब मनोदिशा से कर रहे हैं कि इससे मुझे खाना मिल जाएगा, मेरा परिवार पल जाएगा और नहीं, राइट। तो भारत में ये यूटिलिटेरियन जो माइंडसेट है ये बहुत गहरा है और ये बना के रखा भी गया है। समझेंगे इसे हम जब हम यूटिलिटेरियनिज्म पूरा समझ लेंगे क्या है, सोशलिज्म वगैरह पूरा समझ लेंगे क्या है, राइट। आगे देखिएगा, उसके अलावा फ्री स्पीच, जो आपको लगता है, जो आपका मन है वो आप कहें, ठीक है, लेकिन इसके लिए भी कुछ रिस्ट्रेंट्स हैं, कुछ कानूनी दायरा है, समझाऊँगा मैं फ्री फ्री स्पीच का कानूनी दायरा। और सेल्फ डिफेंस, मान लीजिए आप पर कोई आक्रमण कर रहा है तो आपके पास पूरा हक है अपने आप को बचाने का, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप बहाना ढूंढेंगे सर फोड़ने का लोगों का, ठीक है, नहीं, कंडीशन होती है। स्टेट, सो इंडिविजुअल राइट्स क्या बोलते हैं? State explicitly the requirements for a person to benefit rather than suffer from living in a society. तो अगर व्यक्ति सोसाइटी में रह रहा है तो उसके पास इंडिविजुअल राइट होने चाहिए, ठीक है, ये कहती है political philosophy. Now next चीज, इस चीज को डिस्कस किया जाता है political philosophy में। आइडिया है political philosophy का, एक कॉन्सेप्ट है इंडिविजुअल राइट। नेक्स्ट चीज देखिएगा, अब इंडि-, अब देखते हैं political philosophies हमें कहां से डेवलप होती हुई नजर आती हैं। To begin with Greek and Roman philosophers.
Like Socrates, Plato, Plat-, Plato and Xenophon acted as torch bearers with their assessment of democracy and civil life, but as Roman Empire collapsed, those progressive ideas merged into feudal Europe, which infamously is being referred to as Dark Ages owing to corrupt clergy and ruling class and degradation of rational thought. अब देखिए इस पूरे स्टेटमेंट को समझाता हूं मैं क्या है और कॉन्ट्राडिक्शंस क्या है, समझ रहे हैं। अब देखिए विश्व युद्ध किसने जीते? वेस्ट ने जीते। तो पूरी दुनिया की इकॉनमी कौन कंट्रोल कर रहा था या कर रहा है? वेस्ट कर रहा है, मेजॉरिटी बड़े देशों में, ठीक है। सो सिलेबस किसका चल रहा है? उन्हीं के द्वारा डिफाइंड। तो उन्होंने अपने आप को क्या बताया है कि हम सुपीरियर हैं, ईस्ट इंफीरियर है, ठीक है। अगर ईस्ट इंफीरियर है so that means political philosophies भी किसने पहले दी? वेस्ट ने दी। तो Greeks and Roman political philosophers की चर्चा ज्यादा हुई, जिसमें से Socrates, Plato, Xenophon, Aristotle, Pythagoras बहुत सारे हैं, जिसमें से सोक्रेटिस से पहले के हैं ये जेनोफोन और अ, अ, क्या बोलते हैं इनको, अ, पाइथागोरस वगैरह, और सोक्रेटिस के बाद प्लेटो और फिर उसके बाद जो है वो आगे एरिस्टोटल वगैरह, वो सब, मतलब बहुत सारे ग्रीक और, और ग्रीक में भी क्लासिकल एंटिक्विटी, फिर उसके बाद हेलेनिक कल्चर और फिर रोमन, इनमें जो फिलोसोफर्स तैयार हुए हैं इन्होंने डेमोक्रेसी के सपोर्ट में और डेमोक्रेसी के अगेंस्ट में कहा, ठीक है। जैसे कि अगर आप सुकरात को पढ़ेंगे, सोक्रेटिस को पढ़ेंगे, तो वो क्लियरली डेमोक्रेसी के खिलाफ है, क्योंकि वो कहता है कि डेमोक्रेसी में सभी लोगों को अपना मत पेश करने की आज़ादी मिलती है, और वो कहता है कि जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन है वो पॉलिटिक्स को समझती ही नहीं। सो मेजॉरिटी पॉपुलेशन को जो फेवरेबल, जो पॉपुलर जो चेहरे हैं, पॉपुलर जो लोग हैं, वो मैनिपुलेट कर सकते हैं बहुत आसानी से। सो दैट मीन्स वोटिंग करना, वो कह रहा है कि वोटिंग करना गलत नहीं है, वोटिंग करवानी चाहिए, लेकिन ऐसे लोगों से जो पॉलिटिकली, जो फिलोसॉफिकली एजुकेटेड हों। और सुकरात ये कहता है, सोक्रेट्स ये कहता है कि जो किंग है वो फिलोसोफर होना चाहिए या फिलोसोफर्स को ही किंग होना चाहिए, राइट। तभी एक आइडियल जो है वो माहौल क्रिएट होगा। लेकिन हम भली भांति जानते हैं कि आइडियलिज्म और मटेरियलिज्म, मार्क्स की जब मैं आपको मार्क्स समझाऊंगा तो आइडियलिज्म और मटेरियलिज्म का कॉन्फ्लिक्ट क्या है मैं आपको समझाऊंगा। सुकरात बहुत आइडियलिस्टिक बात कर रहे हैं।
सुकरात के जो चेले हैं प्लाटो, उन्होंने तो स्कूल खोला और वो स्कूल जो है वो कई सैकड़ों सालों तक चला भी, और वो इसी आइडियोलॉजी पर था कि लोगों को जागरूक किया जाए कि पॉलिटिक्स होती क्या है, सोसाइटी है क्या, स्टेट है क्या, यानी कि जो वोटर्स हैं उनको एजुकेट किया जा सके, एजुकेटेड वोटर हों और वो एक एजुकेटेड वोट दें, तब जाके डेमोक्रेसी काम करेगी। तब तक के लिए आपको जो है वो फिलोसफर्स के हाथ में राज्य छोड़ देना चाहिए। मिलिट्री जनरल्स जो फिलोसॉफिकल मिलिट्री जनरल्स हों, क्योंकि एक ऐसा व्यक्ति जो आर्मी भी संभाल ले और जनता को भी संभाल ले, राइट, ठीक है। सो सुकरात के बारे में आगे कभी मैं आपको पढ़ाऊंगा, जब पॉलिटी इन्हीं सब मतलब पॉलिटी की जब शुरुआत कर रहा हूँ तब मैं सोक्रेट्स सोक्रेटिस के बारे में आपको एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन यहां पर हमें यह समझना है कि जो political philosophy है वो कहां से निकल कर आ रही है। political philosophies हमें ग्रीक, एंशियंट ग्रीक, ठीक है, फिर क्लासिकल एंटिक्विटी, फिर हेलेनिक कल्चर, फिर उसके बाद रोमन्स। लेकिन रोमन और खास तौर पे वेस्टर्न रोमन एम्पायर के खत्म हो जाने के बाद जो ईस्टर्न रोमन एम्पायर बचा, और ईस्टर्न रोमन एम्पायर जिसको बाइजेंटियम या बाइजेंटीन एम्पायर कहा गया, वो बहुत क्लोज रिलेशन में रहा इस्लाम के, क्योंकि इस्लाम का इमीडिएट पड़ोसी था। तो जो अर्ली इस्लामिक फिलोसफर्स रहे हैं छठी शताब्दी से आप मान के चलिए कि दसवीं या दसवीं शताब्दी या बारहवीं शताब्दी तक के जो अर्ली इस्लामिक फिलोसफर्स रहे हैं, उनका काफी ज्यादा असर जो है वो जो रेमिनेंट है रोमन कल्चर का उस पर रहा, ठीक है। तो इन लोगों ने मिलकर जो है वो डेवलप किया क्या अपने political philosophies को। लेकिन यूरोप में जो political philosophy रह गई वो थे कौन? वो चले गए लोग डार्क एजेस में। तो डार्क एजेस क्या है मैंने आपको समझाया है, डार्क एजेस क्या है। तो यहां पर after the fall of Roman empire और ईस्ट वेस्टर्न रोमन एम्पायर, जो ईस्टर्न रोमन एम्पायर यानी जो बाइजेंटीन एम्पायर बचा, उसमें जो है वो क्लासिकल एंटिक्विटी का कुछ हिस्सा जुड़ा रहा, एंशिएंट ग्रीक और रोमन जो है वो जुड़ा रहा, और साथ ही साथ इस्लामिक philosophies का भी काफी असर उन पर पड़ा। तो वो एक मिक्सचर डेवलप हुआ वहां पर, ठीक है। लेकिन यूरोप जो है वो डार्क एजेस में चला गया, और यूरोप इस डार्क एजेस से कब जाकर बाहर निकला है, ठीक है। वो डार्क एजेस क्यों आई थी? क्योंकि क्लर्जी, जो कैथोलिक क्लर्जी है वो करप्ट हो गई थी, ठीक है। रूलिंग क्लास जो है वो एरिस्टोक्रेटिक क्लास जो है वो बहुत आराम से जीना शुरू कर दिया था, फिलॉसफी से उनका लेना देना नहीं था, फ्यूडल सिस्टम डेवलप हो गया था, और फ्यूडल सिस्टम के तहत मैनरिज्म, सर्फडम वाला सिस्टम यानी दासता शुरू हो गई थी, और जो आम लोग हैं वो काम किए जा रहे थे, काम किए जा रहे थे, और उनके द्वारा प्रोड्यूस, उनके द्वारा जो प्रोड्यूस तैयार किया गया है उसके दम पर जो एरिस्टोक्रेटिक क्लास है, जो हायरार्की है, एलिट्स की, वो आराम से सर्फ के, मतलब जो सर्फडम है उनके मतलब पीठ पर खड़े होकर आराम से अपना जीवन जी रहे थे, ठीक है। और जो क्लर्जी है वो भी, तो डार्क एजेस आ गई थी और ऐसा सिस्टम बना रहे, इसीलिए उन्होंने कानून ऐसे बना दिया था कि सोसाइटी से कोई उठकर जो है वो साइंटिफिक बात बोल कैसा दे। और जबकि एंशियंट जो रोमन या ग्रीक जो कल्चर है, यहाँ पर सुकरात जैसे लोग रहे हैं जिन्होंने खुलकर अपनी बात कही है, प्लाटो जैसे लोग रहे हैं जिन, जिन्होंने खुलकर अपनी बात कही है, भले ही सुकरात को जो है वो मृत्यु दंड दिया गया हो, लेकिन खुलकर बात कहना और उसके फॉलोअर्स तो बढ़े। डार्क एजेस में आप खुलकर बात कहेंगे लेकिन पाँच सात दिन ही कह पाएंगे, आपको एग्जीक्यूट कर दिया जाएगा जल्द से जल्द। तो भय का माहौल डार्क एजेस में ज़्यादा था। तो political philosophy eastern, sorry western Europe वाला जो रीजन है वहां पर डार्क एजेस में हमें डिम होती हुई नजर आती है। लेकिन फिर मैंने आपको बताया फिर पीरियड आया रेनेसांस का, एज ऑफ एनलाइटमेंट का, ठीक है। सो political philosophy के पीरियड को हम किस तरह बांटेंगे? political philosophy के पीरियड को अगर हमें बांटना होगा तो सबसे पहले आप बोलेंगे कि जो वेस्टर्न कल्चर के अकॉर्डिंग है, भारत के अकॉर्डिंग भी political philosophies मैं आपको समझाऊंगा अलग सेशन में, ठीक है। तो अब ये मत सोचिएगा, ये मत बोलिएगा कि सर भारत की नहीं बता रहे आप, उन्हीं की उन्हीं की बताए जा रहे हैं। भारत वाली पे भी पहुंचेंगे, हमारी कैसे बेटर है ये भी बताऊंगा, चाइनीज की भी political philosophy बताऊंगा, उनकी कैसे भारत वालों से भी बेटर थी, ठीक है, कुछ मामलों में, राइट। करप्ट तो वो भी थे, ऐसी बात नहीं है, करप्ट भारतीय भी थे, करप्ट यूरोपियंस भी थे। करप्शन क्या है, इतिहास क्या है करप्शन का, उस कॉन्सेप्ट तक पहुंचेंगे, पहले बेसिक्स तो उठाएं, ठीक है। सो आप एंशिएंट से, एंशिएंट ग्रीक से लेकर चलेंगे, ठीक है। एंशिएंट ग्रीक्स के बाद जो है वो हेलेनिक, हेलेनिक के बाद रोमन, रोमन के बाद जो है फिर वो वेस्टर्न रोमन जो है वो चला गया किसमें, डार्क एजेस में, ठीक है। और जो ईस्टर्न रोमन रहा, ईस्टर्न रोमन में आपका जो एंशिएंट ग्रीक और हेलेनिक और रोमन कल्चर का जो कॉम्बिनेशन है वो प्लस इस्लामिक, ठीक है। और फिर इसके खत्म हो जाने के बाद भी, ईस्टर्न रोमन के खत्म हो जाने के बाद भी वापस यही लोग डार्क एजेस वाले यानी कि यूरोपीय वापस गए। और फिर आता है आपका रेनेसांस, रेनेसांस के बाद एज ऑफ एनलाइटमेंट, और फिर आपका जो है वो पूरे modern times, early modern times और मॉडर्न टाइम्स शुरू होता है। और फिर तो लाइन से जो है वो अलग-अलग तरह की political philosophies आती गई है। मर्केंटलिज्म शुरू हुआ, मर्केंटलिज्म से उसके बाद Capitalism आया, Capitalism के बाद जो है उसका विरोध करता हुआ मार्क्सिज्म डेवलप हुआ, सोशलिज्म जो है वो बीच ही बीच, मतलब जब Capitalism डेवलप हो रहा था साथ में सोशलिज्म भी डेवलप हो रहा था, सोशलिज्म में से Communism जो है वो डेवलप हुआ है। फिर उसके बाद हम मॉडर्न पीरियड तक पहुंचे हैं, ठीक है। सो बहुत सारी political philosophies रही हैं। आगे बढ़ते हैं।
Nevertheless the favourable intellectual environment was produced during Renaissance. ठीक है, एंशिएंट ग्रीक में भी फेवरेबल एनवायरनमेंट नहीं था, लेकिन मतलब सुकरात को मार दिया गया ना, लेकिन वो उसने अपनी बात कही, प्लाटो ने अपनी बात कही, ठीक है। उसके अलावा लेकिन रेनेसांस के पीरियड में जाकर जो है वो फेवरेबल माहौल क्रिएट हुआ, खुलकर लोग बोलने लगे, political आइडियोलॉजीज को डेवलप किया लोगों ने। ऐसा क्यों करा? एंशिएंट ग्रीक के टाइम से ही जिस तरह की स्टेट है वो था मोनार्कियल सिस्टम, डेमोक्रेसी थी लेकिन बहुत करप्ट डेमोक्रेसी थी, ठीक है। उसके बाद dark ages, throughout dark ages जो है वो मोनार्कियल सिस्टम, यानी कि फ्यूडल, फ्यूडल में भी क्या था, मोनार्की, लॉर्ड्स, ठीक है, और जो क्लर्जी है वो सब मिलकर शासन कर रहे थे, और जो सर्फडम है, ठीक है, जो आम लोग हैं वो पिस रहे थे। लेकिन रेनेसांस के बाद एज ऑफ एनलाइटमेंट वाले पीरियड में जो ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज हुई हैं उसकी वजह से तो वर्ल्ड ट्रेड शुरू हुआ है। वर्ल्ड ट्रेड की वजह से जो एक नया मर्चेंट क्लास डेवलप हुआ, वो मर्चेंट क्लास जो है वो अपने आप अपने लिए जो political हायरार्की है उसमें एक जगह चाहता था, क्योंकि उसके पास पैसा आ गया था। अब उस पैसे को वो, उस पैसे के माध्यम से वो political शक्ति चाहता था। अब यहां पर मैं थोड़ा सा ना क्लियर कर देता हूं। देखिए, आपको इकोनॉमी को, पॉलिटी को कैसे जोड़ना है मैं आपको समझाता हूं। नाउ जो मेडिवल पीरियड है और यूरोप का भारत के साथ कनेक्ट करते हुए चलिएगा, ठीक है। इसमें जो भी प्रोड्यूस हो रहा है ना, जो भी चीज प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है, उसको मान लीजिए जो सर्फडम है, जो दास है, ठीक है, जो सबसे नीचे जो पीजेंट है, पीजेंट भी नहीं कहेंगे यहाँ पर, इनको सर्फ्स कहा जाएगा, क्योंकि पीजेंट जो है वो बदले में लेबर तो ले रहा है, मतलब कहने का मतलब वेज मिल रहा है उसे, ठीक है। जो सर्फ है वो जो भी प्रोड्यूस कर रहा है वो अपने लॉर्ड को दे रहा है, और एक लॉर्ड, लॉर्ड अपने ऊपर वाले लॉर्ड को प्रोवाइड कर रहा है। ये ऑर्डर ऑफ गार्टर, यानी मतलब नाइट्स हैं, नाइट्स के ऊपर बेरन्स हैं, बेरन्स के ऊपर, मतलब ये एक हायरार्की है, ठीक है। सो लॉर्ड के ऊपर लॉर्ड के ऊपर लॉर्ड, राइट, और सबसे टॉप पे जो है वो कौन है, किंग है, ठीक है। लेकिन किंग कमजोर है क्योंकि किंग, किंग को इन पूरी हायरार्की के ऊपर डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है, ठीक है। और साथ में जो है वो कैथोलिक क्लर्जी है, ठीक है, सबसे नीचे क्लर्क्स हैं, प्रीस्ट हैं, ठीक है, प्रीस्ट के ऊपर जो है वो बिशप्स, आर्च बिशप्स, पेपेसी, पूरी पोप वगैरह जो है सारे, ठीक है। तो साथ में ये क्लर्जी भी चल रही है। तो with the increasing level of lord एक इंक्रीजिंग लेवल ऑफ जो है वो पेपेसी, जो मतलब पोप की जो क्लर्जी है या जो कैथोलिक चर्च की क्लर्जी है वो साथ में बैठा है, यानी किंग के साथ आर्च ड्यूक बैठा है, ठीक है, आर्च ड्यूक के नीचे बिशप है, बिशप के नीचे जो है वो प्रीस्ट है, प्रीस्ट के नीचे, बिशप के नीचे मान लीजिए कोई एक मतलब बड़े लेवल का फादर है, फिर उसके नीचे जो है पी प्रीस्ट है। तो जैसे जैसे हायरार्की बढ़ रही है किसकी, लॉर्ड्स की, उन्हीं के साथ साथ जो है वो क्लर्क, जो कैथोलिक क्लर्जी है उसकी हायरार्की भी बढ़ती जा रही है, ठीक है, साथ में बैठे हैं वो। तो ये लोग साथ में मिलकर किससे जो है वो काम निकलवा रहे हैं, सर्फडम से, ठीक है। और ये सारा का सारा यूरोप का सिस्टम समझा रहा हूं मैं, और ये सारा का सारा प्रोड्यूस जो है वो कौन सा है, एग्रो। दैट मीन्स एग्रो है, प्रेशियस स्टोन की इकोनॉमी नहीं है। तो जो उनके पास प्रेशियस स्टोन्स हैं, इसका मतलब ये नहीं कि प्रेशियस स्टोन्स नहीं है, लेकिन उनकी जो पूरी इकोनॉमी है वो बार्टर सिस्टम पर बेस्ड है। और बार्टर किसका, एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस या जो डोमेस्टिकली जो छोटे लेवल पर जो उन इंडस्ट्रीज है उनकी, ठीक है, उनका वो बार्टर करके काम चला रहे हैं। लेकिन, लेकिन इंडिया जैसा राष्ट्र जो खुद भी प्रोड्यूस कर रहा है, चाइना से भी इंपोर्ट कर रहा है, साउथ ईस्ट एशिया से भी इंपोर्ट कर रहा है, और वो किसको एक्सपोर्ट कर रहा है, एशिया को, वेस्ट, वेस्टर्न एशिया को। वेस्टर्न एशिया में अरेबिया और अफ्रीका, और अरेबिया अफ्रीका में क्या है, अफ्रीका में गोल्ड का रिजर्व है, बहुत भर भर के गोल्ड है। वो गोल्ड जो है वो अरेबिया पहुंच रहा है और अरेबिया के रास्ते वो गोल्ड जो है वो भारत पहुंच रहा है, ठीक है। सो दैट मीन्स भारत के व्यापारी जो भी प्रोड्यूस कर रहे हैं या चाइना और साउथ ईस्ट एशिया से जो भी इंपोर्ट कर रहे हैं उसको गोल्ड के बदले वेस्ट में बेच रहे हैं। इसीलिए भारत में क्या इकट्ठा हो गया, गोल्ड इकट्ठा हो गया थ्रू आउट एंशिएंट और मेडिवल टाइम। लेकिन यूरोप में गोल्ड नहीं इकट्ठा हो सका, क्यों? क्योंकि उनके इस तरह के टाई अप नहीं थे, ठीक है। मैं अगर आपको एक मैप के जरिए थोड़ा सा एक रफ सा मैप बना के दिखाऊं, ये बहुत ज़रूरी है इकोनॉमिक ऑर्डर को समझना। आप कहीं सोचेंगे सर पॉलिटी समझा रहे हैं और इकोनॉमी ऑर्डर कहाँ से लगा लग पड़े बताने, तो ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सो ये इंडियन पेनिनसुला है, ये साउथ ईस्ट एशिया, बहुत रफ सा डायग्राम बनाऊंगा, ठीक है मैं। ये आपका सऊदी और यहाँ पर आपका अफ्रीका, और ये अफ्रीका के ऊपर जो है वो आपका ये सऊदी, यहाँ पर ऐसे अफ्रीका, और अफ्रीका के ऊपर इधर जो है वो यूरोप है, ठीक है। यहाँ पे मेडिटेरेनियन मान के चलिए, ये यूरोप है। और जो न्यू वर्ल्ड है अमेरिकाज, उनकी जानकारी अभी नहीं है, डार्क एजेस की बात कर रहा हूं मैं, जो मेडिवल पीरियड है यूरोप का, ठीक है, यानी कि सिक्स्थ सेंचुरी बीसी से फोर्टीन्थ सेंचुरी बीसी, या फोर्थ सेंचुरी रख लीजिए, चलो फोर्थ सेंचुरी बीसी से fourteen century BC, sorry BCE, right, AD, AD कर लीजिए। तो यूरोप को न्यू वर्ल्ड के बारे में नहीं पता, दैट मीन्स यूरोप को जो भी चीज़ें लेनी है वो पहले बाइजेंटीन एम्पायर पर डिपेंडेंट रहना पड़ता था, लेकिन बाइजेंटीन एम्पायर के जाने के बाद अब इस्लामिक राष्ट्रों से लेना पड़ रहा है। यहाँ पर गोल्ड रिजर्व है, लेकिन इन इस ये जो गोल्ड रिजर्व वाला जो पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, इसको यूरोपियन कंट्रीज अभी जीत नहीं सकी, केवल यहाँ पर छोटे-छोटे पोर्ट्स हैं, वो भी पुर्तगाल के, ठीक है। ये आपका भूमध्य सागर है, मेडिटेरेनियन। तो भारत की क्या पोजीशन है, भारत इधर से इंपोर्ट कर रहा है, चाइना से भी इंपोर्ट कर रहा है, खुद भी प्रोड्यूस कर रहा है।
और उसको जमीनी मार्ग से जो है वो इस्लामिक कंट्रीज में बेच रहा है, समुद्री मार्ग से इस्लामिक कंट्री में बेच रहा है, समुद्री मार्ग से अफ्रीकन कंट्रीज में बेच रहा है। और क्योंकि भारत अफ्रीकन कंट्रीज में बेच रहा है और इस पूरे रीजन में कुछ भी प्रोड्यूस नहीं हो रहा, तो इनके पास बदले में भारत को देने के लिए कुछ नहीं है। लेकिन ये बदले में भारत को गोल्ड दे सकते हैं, क्योंकि गोल्ड जो है वो अफ्रीका से निकल कर आ रहा है और जमीनी रास्ते से पहुंच रहा है कहाँ पे, अरेबिया, अरेबियन रीजन में, और फिर भारत में इकट्ठा हो रहा है। तो भारत के पास गोल्ड रिजर्व भरपूर मात्रा में थ्रू आउट एंशिएंट और मेडिवल पीरियड में इकट्ठा हुआ। अब जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उनके जो ट्रेडिशनल दुश्मन है वो उन्होंने बॉर्डर्स पकड़ रखा है, क्योंकि ये पूरा रीजन, ठीक है, नॉर्थ अफ्रीका वाला पूरा रीजन, सऊदी, ये सब रीजन जो है वो ऑटोमन एम्पायर और अन्य जो है वो इस्लामिक जो राष्ट्र है उन्होंने कंट्रोल किया। सो, जो क्रिश्चियन कंट्रीज हैं उन तक गोल्ड नहीं पहुंच सकता बड़े लेवल पर, पहुंचता है लेकिन उतने बड़े लेवल पर नहीं जितना भारत में पहुंचता है। तो वो ट्रेड किस में करते हैं, वो अपने बार्टर सिस्टम में ट्रेड करते हैं, ठीक है, जो भी वो बार्टर करते हैं। लेकिन जब न्यू वर्ल्ड डिस्कवर हुआ रेनेसांस के बाद, यानी कि नॉर्थ अमेरिका और न्यू वर्ल्ड में जब नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका डिस्कवर हुआ, तो साउथ अमेरिका सेंट्रल अमेरिका से मिला गोल्ड भर भर के, ठीक है। ये गोल्ड किसे मिला? ये गोल्ड मिला उन मर्चेंट्स को, ये एरिस्टोक्रेटिक क्लास को नहीं मिला, ये गोल्ड जो है वो किंग्स को नहीं मिला या क्लर्जी को नहीं मिला, ये गोल्ड मिला मर्चेंट्स को। और मर्चेंट्स को अगर गोल्ड मिला तो वो गोल्ड लेकर आए कहां पर? यूरोप में वापस। तो अगर अब उनके पास गोल्ड है तो अब वो इस गोल्ड के बदले भारत के साथ खुलकर ट्रेड कर सकते हैं। सी रूट भी मिल गया भारत के लिए। अगर उनके पास गोल्ड है तो अब इस गोल्ड के बदले वो फूट डलवा सकते हैं किसमें, या फूट डलवाना तो एक तरीका हो गया, लेकिन पॉइंट यह है कि वो ट्रेड कर सकते हैं किसके साथ, अरेबियन कंट्रीज के साथ, ठीक है, आराम से ट्रेड कर लेंगे। सो दैट मीन्स जब यूरोप में गोल्ड का इन्फ्लक्स बढ़ा तो मर्चेंट्स जो है वो धीरे धीरे पावरफुल होते गए। क्यों? क्योंकि अब इस गोल्ड और गोल्ड जब मैं बोल रहा हूं तो मैं सिल्वर इंक्लूड करके चल रहा हूं, ठीक है। इस गोल्ड सिल्वर यानी प्रेशियस मेटल के जोर पर उन्होंने अपने आप को जो है वो एक इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक शक्ति के रूप में रखा। तो मिडिवल यूरोप में जो राजा है उसकी स्थिति कमजोर है, है ना, जो किंग है उसकी स्थिति कमजोर है, क्योंकि किंग्स को अपने लॉर्ड्स के ऊपर जो पूरी हायरार्की है लॉर्ड्स की उन पर डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है, ठीक है, उन्हीं के थ्रू उसके पास जो है वो शक्ति भी आ रही है और खाने को भी पहुंच रहा है सर्फडम से, है ना। और दूसरी साइड किंग को किंग की अथॉरिटी कौन प्रोवाइड करता है? पोप, या कहने का मतलब जो कैथोलिक चर्च है, राइट। तो किंग जो है वो पोप और लॉर्ड्स पर डिपेंडेंट है, लेकिन यहां पर मर्चेंट्स उभर कर आए और उन्होंने कहा कि हमारे पास पैसा है। किंग ने कहा कि मैं मर्चेंट्स को फुल सपोर्ट देता हूं, लेकिन मर्चेंट्स ने कहा political शक्ति चाहिए। तो किंग ने मर्चेंट को कहा कि कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की डेवलप करते हैं, तुम बनाओ कॉन्स्टिट्यूशन, तुम बनाओ पार्लियामेंट।
ठीक है, और मुझे दो तुम एग्जीक्यूशनरी शक्ति, तुम थोड़ा हिस्सा थोड़ा लेजिस्लेशन में तुम भी रखो, ठीक है। थोड़ा थोड़ा पोप को भी दे दिया, क्लर, अ, चर्च को भी दे दिया, तो चर्च ने भी ये बात मान ली कि चलो प्रोटेस्टेंट चर्च डेवलप हो गए, चर्च ने भी कहा कि हम भी ये काम करते हैं। तो यहाँ से कॉन्स्टिट्यूशन डेवलप हुए हैं और सबसे पहले यूरोप में लंदन, अ, यूरोप में सबसे पहले ये काम जो है वो सक्सेसफुली किया ब्रिटेन ने, ठीक है, क्योंकि उन्हीं की इकोनॉमी डेवलप हुई थी और वही, अ, मेनलैंड यूरोप से इतना दूर थे, दैट मीन्स, अ, जो चर्च की पहुँच है उससे इतना दूर थे कि ऐसा आराम से कर सकते थे, ठीक है। तो पॉइंट मेरा ये है, सारा पॉइंट ये है कि रेनेसांस की वजह से किस तरह जो यूरोप है उसकी political जो मतलब डायनेमिक्स है उसमें क्या चेंज आया, किस तरह फ्यूडल ऑर्डर से धीरे-धीरे मोनार्की मजबूत हुई, क्योंकि कुछ जगहों पर तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनी और कुछ जगहों पर मोनार्की सशक्त हुई, क्योंकि जहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की नहीं बन सकी वहाँ पर इन लॉर्ड्स को मर्चेंट्स ने रिप्लेस किया और किंग को फिर से पैसा मिला और फिर से शक्ति मिली, राइट। और किंग के पास अथॉरिटी थी और किंग ने अपनी इस अथॉरिटी का यूज किया कि किस मर्चेंट को ट्रेड करने देना है या नहीं करने देना। समझ आया आपको पूरा कॉन्सेप्ट ये? आगे देखते हैं। Nevertheless, the favorable intellectual environment was produced during the Renaissance between 14th and 16th century. In addition with Enlightenment, Age of Enlightenment की बात हो रही है, right? Late 17th and early 18th century, also called Age of Reason, that circulated the ideas like individualism and skepticism. ठीक है, लेकिन ये मर्चेंट्स ने ट्रेड किया, इससे इनकी लाइफ जो है वो थोड़ी आराम, आरामदेह हुई। इनकी लाइफ आरामदेह होने के बाद जो है वो इनको अब धीरे-धीरे समझ आया कि political अथॉरिटी चाहिए, तो इंडिविजुअलिज्म के आइडियाज जो है वो भरने लगे कि एक इंडिविजुअल व्यक्ति भी शक्तिमान है। पहले क्या था, जो पोप ने क्या कहा था कि जो शासक है वो गॉड ने कहा है कि कौन शासक बनेगा, और गॉड ने किसे कहा है, पोप को कहा है। तो पोप जो है वो शासक को क्या करता है, मतलब उसकी ताजपोशी करता है, ठीक है, कॉरोनेशन बड़े शासकों का, या पोप का जो पूरा ऑर्डर है, इनकी जो क्लर्जी है वो करती है, जो आर्च ड्यूक्स हैं, राइट। तो इस हिसाब से इन्होंने किंग्स, आर्च ड्यूक्स, ड्यूक्स, इन सबको जो है वो क्या प्रोवाइड किया हुआ है, अथॉरिटी प्रोवाइड की हुई है, ठीक है। तो रेनेसांस के पीरियड में मर्चेंट्स डेवलप होने लगे, शक्ति, इनके पास पैसा आने लगा, तो इन्होंने कहा कि नहीं यार इंडिविजुअलिज्म, हमारे पास भी तो अथॉरिटी है, तुम्हारे पास शक्ति इसलिए क्योंकि तुम्हारे पास पैसा है, मैं पोप को पैसा देता हूं, मैं क्लर्क को पैसा देता हूं, मैं क्लर्जी को, चर्च को पैसा देता हूं, मेरे पास शक्ति आ गई अब। तो ये इंडिविजुअ-, इंडिविजुअलिज्म का आइडिया जो है वो भरने लगा। और स्केप्टिसिज्म।
पोप जो है वो किस अथॉरिटी से कह रहा है कि गॉड जो है वो गॉड ने चूज किया है हमें और हम बताएंगे कौन किंग बनेगा, क्योंकि गॉड ने हमें ऐसा कहा। और जनता ने सवाल पूछा कि ऐसा क्यों है, तो उसको मार दो, क्रूसीफाई कर दो कि तुमने गॉड की आदेश का अवहेलना कर दिया, तुमसे तो गलती हो गई, मार दिया जाएगा तुम्हें अब। तो स्केप्टिसिज्म यहां पर उभर कर आया कि हम ये सब बातों को नहीं मानेंगे। क्यों नहीं मानेंगे? क्योंकि अब हमारे पास पैसा है, हम उठकर आपका देश छोड़कर चले जाएंगे। बहुत सारे यूरोपियंस पैसा कमाने लगे या पैसे कमाने का स्रोत उनको पता चला कि नॉर्थ अमेरिका में है, तो जो बहुत सारे प्रोटेस्टेंट्स हैं वो यूरोप को छोड़कर कहां पर शिफ्ट हो गए? नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका में। साउथ अमेरिका में पुर्तगाली और स्पेनिश लोग यानी कि जो लैटिन लोग हैं, और नॉर्थ अमेरिका में जो इंग्लिश, जर्मेनिक, फ्रेंच भाषा बोलने वाले लोग हैं वो जाके, स्कैंडिनेवियन भाषा बोलने वाले लोग हैं वो जाकर बस गए। समझ रहे हैं आप? आगे बढ़ते हैं। नाउ अब बात करते हैं Capitalism का। तो अभी तक तो हमने केवल इंट्रोडक्शन लिया, बेसिक्स जो है वो समझे कि राज्य क्या है और political philosophy क्या है, ये सारी चीजें, ठीक है। अब Capitalism को डिफाइन कर लेते हैं एक बार। तो अगर आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं मेरे सेशन को तो Capitalism पे हम गुड डील समझ चुके हैं, ठीक है, काफी हद तक, लेकिन और थोड़ा पढ़ लेते हैं। Now some form of capitalism has been dominant in the western world since the end of feudalism in the Middle Ages and has provided the main, although not exclusive, means of industrialization throughout much of the world. ठीक है, तो फ्यूडल सिस्टम जब धीरे-धीरे खत्म होने लगा, यानी कि जब किंग्स को पता चला कि जो मर्चेंट्स हैं वो स्ट्रांग हो गए हैं लॉर्ड से, मतलब फ्यूडल लॉर्ड से, तो किंग्स और मर्चेंट्स जब मिलकर राज करना शुरू करा इन्होंने, तो यहां से Capitalism की शुरुआत हो गई। ठीक है, तो that means with the fall of feudal system in Europe capitalism start हुआ, क्योंकि Capitalism जो है वो पूरी तरह बेस्ड है ट्रेड पर, और ट्रेड जो है वो यूरोपियन कंट्रीज को करने नहीं दे रहे थे इस्लामिक, ठीक है, बड़े लेवल पर नहीं करने दे रहे थे। और जब उनको, जब ग्लोबल डिस्कवरीज हुई और जब यूरोपियंस के पास गोल्ड सिल्वर आने लगा तो ट्रेड करने की उनके पास जो है वो हिम्मत इकट्ठा हुई। हिम्मत तो नहीं, मतलब पैसे इकट्ठा हुए ट्रेड करने के लिए। पहले वो बार्टर कर रहे थे। मान लीजिए अगर कोई यूरोपियन भारत आता है और वो बोलता है कि हमारे आलू खरीद लो, तो भारतीय क्यों खरीदेंगे आलू? भारत में दुनिया भर का धन है, दुनिया उस समय भारत में दुनिया भर का धन था, आज भी है, उस समय कुछ ज्यादा ही था, ठीक है। अनाज उग रहा है भारत में, कई तरीके का अनाज, कई तरह की सब्जियां उग रही हैं, तो हम उनके आलू क्यों खाएं? वो हमें आलू दे रहे हैं, दो तीन दालें लगती हैं वहां पे, ठीक है। तो उनके पास भारतीयों को देने के लिए कुछ नहीं है। भारत एक बहुत बड़ा प्रोड्यूसिंग देश है। भारत चाइना और साउथ ईस्ट एशिया से बहुत पहले से ही सामान इंपोर्ट करता आ रहा है। अपना खुद का प्रोडक्ट भारत के पास बहुत सारा था उस समय मिडिवल पीरियड में, ठीक है, वो तो अंग्रेजों ने भारत की इंडस्ट्रीज को तबाह कर दिया ना, अदरवाइज भारत के पास भारत के खुद के प्रोडक्ट्स बहुत सारे थे जिनकी बहुत डिमांड थी वेस्ट में। वो तो इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद पूरा डिमांड का परसेप्शन ही चेंज कर दिया ना, क्योंकि जिस धीरे धीरे एक बर्गियोसी क्लास डेवलप हुई तो साथ में एक प्रोलेटरेट की क्लास भी डेवलप हुई, और प्रोलेटरेट को इतना गरीब बनाया गया कि उसकी जरूरत आलू, चावल और तन में सूती कपड़ा पहनना तक रह जाए बस। ठीक है, और उसी को प्रोड्यूस करने के लिए भर भर के मिल्स लगाई, कॉटन मिल्स, टेक्सटाइल मिल्स। किसने? ब्रिटेन ने, राइट। पहुँचेंगे वहाँ तक हम। तो देखिए, some form of capitalism has been dominant in the western world since end of feudalism in the middle ages and has provided the main although not exclusive means of industrialization. So यहाँ से इंडस्ट्रियलाइजेशन धीरे धीरे डेवलप हुआ। देखिए, मैंने आपको पूरा समझाया है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन इंग्लैंड में ही क्यों आया, और मैंने आपको यह बताया कि industrialisation was natural for England. Industrialisation term जो है वो इंडस्ट्रियलाइजेशन आने के कम से कम तीन दशक बाद जो है वो इंट्रोड्यूस की गई 1850 के आसपास, और 1820 या 19वीं शताब्दी के पहले दशक में इंडस्ट्रियलाइजेशन स्पीड पेस पकड़ लिया था उसने। कहां पर? लंदन में, लंदन या कहां पर? अ, ब्रिटेन में। ठीक है, so industrialisation was natural to Britain. क्यों? क्योंकि वहां पर ही वहां इंडस्ट्रियल, अ, जो ब्रिटेन के जो मर्चेंट्स हैं उन्होंने सबसे पहले जो है वो वहां के किंग को क्लियर कर दिया कि जो लॉर्ड वाला सिस्टम है वो खत्म है, हमारे पास पैसा है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की लाइए, दोनों बैठकर खाते हैं, पुराने सिस्टम खत्म करो। और जो पुराने ट्रेडिशनल लॉर्ड्स हैं, अब आपको एक चीज ये समझनी है, ये मर्चेंट्स ऐसा तो है नहीं कि आम लोगों में से, सर्फडम में से ये मर्चेंट्स बने, नहीं, ये मर्चेंट्स यही लॉर्ड्स तो हैं, ये पुराने ऐसे लॉर्ड्स जो पुराना चला आ रहा जो सिस्टम था उससे पक गए थे या परेशान हो गए थे या ज़्यादा फायदा नहीं मिल रहा था, तो ग्लोबल डिस्कवरीज में उन्होंने पैसा लगाया। क्योंकि शुरुआत में जब ग्लोबल डिस्कवरीज होने लगी थी तो जो ट्रेडिशनल एरिस्टोक्रेट्स हैं उन्होंने मना किया था कि ना करो ये काम, ठीक है। जो इंग्लैंड है वो विरोध में था, पुर्तगाल जो है वो ग्लोबल डिस्कवरी कर रहा है उसकी, मतलब एक हिस्सा, ये नहीं कि पूरे के पूरे, एक हिस्सा चाहता था कि ऐसा ना हो, जो सिस्टम बना हुआ है वो बरकरार रहे, क्योंकि वो अपनी अथॉरिटी को कायम रखना चाहते थे, भले ही वो अथॉरिटी जो जनता है उसके लिए बहुत नुकसानदेह है, जो सर्फ है उसके लिए बहुत नुकसानदेह है। ठीक है, आगे देखिए। Now it rise to prominence sprang out of the mercantilism of the 16 to 18th century and followed the rise of liberalism and laissez-faire economics in Western society. अब देखिएगा, मैंने आपको क्या बोला, रेनेसांस आया, रेनेसांस की वजह से क्या हुआ, age of enlightenment. Age of enlightenment की वजह से क्या हुआ, साइंटिफिक डिस्कवरीज। ये बना लीजिए फ्लो चार्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है। साइंटिफिक डिस्कवरीज की वजह से क्या हुआ, ग्लोबल डिस्कवरीज। ग्लोबल डिस्कवरीज की वजह से क्या हुआ, वर्ल्ड ट्रेड। और वर्ल्ड ट्रेड की वजह से क्या हुआ, वर्ल्ड ट्रेड की वजह से मर्केंटाइल इकोनॉमी डेवलप हुई। और मर्केंटाइल इकोनॉमी क्या कहती है कि इंपोर्ट घटाओ और एक्सपोर्ट बढ़ाओ। और एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए मर्केंटाइल इकोनॉमी की जो पॉलिसी है उनको स्ट्रांगली जो है वो बसाने के लिए आपको क्या चाहिए, कॉलोनीज। तो यहां से इंपीरियलिज्म की शुरुआत होती है और कॉलोनियल इतिहास शुरू होता है मर्केंटाइल इकोनॉमी से। और यही मर्केंटाइल इकोनॉमी जो कि सोलहवीं शताब्दी से अठारहवीं शताब्दी तक चली, और इस मर्केंटाइल इकोनॉमी की कमांड जो है वो शुरुआती जो मर्चेंट्स हैं, जो कि उसी ट्रेडिशनल एरिस्टोक्रेटिक क्लास के पिसे हुए एरिस्टोक्रेट्स थे, आम लोग नहीं थे वो, वो पिसे हुए एरिस्टोक्रेट थे जो बसे बसाए सिस्टम से या तो ऊब गए थे या तो पक गए थे या तो उससे उनका काम नहीं चल रहा था, तो वो ग्लोबल डिस्कवरीज और वर्ल्ड ट्रेड में एंटर किया उन्होंने। ठीक है, सो 16 से 18 सेंचुरी तक मॉडर्न, सॉरी मर्केंटाइल इकोनॉमी का बोलबाला रहा, और यही मर्केंटाइल इकोनॉमी ट्रांसफॉर्म हो गई कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में 18 सेंचुरी के बाद, विद द किसके साथ, with the improvement in machineries, right. मशीनें जैसे जैसे डेवलप होती गई, यानी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के पेस पकड़ने के साथ ही ये mercantile economy mercantile capitalist economy में कन्वर्ट हो गई। मतलब सेम है दोनों का, दोनों में ही एक्सपोर्ट बढ़ाना है और इंपोर्ट घटाना है, ठीक है, लेकिन नाम चेंज हो गया, मर्केंटाइल इकोनॉमी से कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में कन्वर्ट हो गया। और देखिए यहां पर अब ये हुआ क्यों, क्योंकि जो मर्केंटलिज्म है उसमें लिबरलिज्म नहीं था, यानी कि जो ट्रेडिशनल मर्चेंट्स हैं केवल, देखिए मर्केंटाइल इकोनॉमी या शुरुआती मर्चेंट्स कौन बन सके, शुरुआती मर्चेंट्स केवल वही जो ट्रेडिशनली एलिट्स बर्गियोसी या ट्रेडिशनली एलीट जो एरिस्टोक्रेटिक क्लास है उन्हीं में से ही शुरुआती मर्चेंट निकले हैं, ध्यान रखिएगा। यानी कि जो पुराने, जो मिडल एजेस से पुराने जो अमीर थे वही तो मर्चेंट बनेंगे ना, क्योंकि उन्हीं के पास तो पैसा है ट्रेड में लगाने के लिए। लेकिन ओवर द पीरियड 100-200 सालों में आम जनता में से भी मर्चेंट्स निकल कर आए। तो जो ट्रेडिशनल मर्चेंट्स जिनका किंग ने साथ दिया था, ठीक है, वो चाहते थे कि अब कोई और जो है वो नए मर्चेंट निकल कर ना आए। तो जो नए मर्चेंट्स, जो ट्रेडिशनल मर्चेंट्स की वजह से उनका जो है वो इकोनॉमिक उत्थान हुआ है, वो निकल के आए लिबरल्स।
समझे कंफ्यूजन को? नहीं समझे तो फिर से क्लियर करता हूं, देखिएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बारीक है, इसलिए मैं इसको इतना मतलब रिपीट करके और एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि एक बार ये फंडा समझ आ गया ना तो आगे पॉलिटी वगैरह समझने में बहुत आसानी हो जाएगी। ठीक है, देखिए मेडिवल पीरियड में क्या था, किंग था, किंग का सपोर्ट कर रहे थे, किंग के कौन, एरिस्टोक्रेट्स यानी किंग के लॉर्ड्स और जो कैथोलिक चर्च है। ठीक है, लेकिन ग्लोबल डिस्कवरीज होने की वजह से इन्हीं बोर्ड एरिस्टोक्रेट्स में से निकल कर आए कौन, मर्चेंट्स। और किंग को लगा कि ये जो नया मर्चेंट जो क्लास इन्हीं बोर्ड एरिस्टोक्रेट्स में से निकल कर आया है ये मेरा साथ देगा, तो किंग और ये मर्चेंट आपस में जुड़ गए। लेकिन ये मर्चेंट चाहते थे, जिस तरह ये ट्रेडिशनल एरिस्टोक्रेट की क्लास चाहती थी कि हमसे जो है वो हमारा कोई कंपटीशन ना बने, तो ये ट्रेडिशनल, ये जो मर्चेंट्स थे ये भी चाहते थे कि नए मर्चेंट क्लास ना आए। तो ये जो पहला मर्चेंट क्लास था ये निकला था ट्रेडिशनल एरिस्टोक्रेसी से, लेकिन जो दूसरा मर्चेंट क्लास निकला वो आम जनता में से, या आम जनता में से धीरे धीरे जो डेवलप हुए उनमें से। और ये जो मर्चेंट क्लास है इनको ये लगा कि अब हमें जो है वो सरकार संभालनी है, तो किंग को ये लगा कि ये मर्चेंट अब स्ट्रांग हो गए, ठीक है, किंग की स्थिति कमजोर हो गई, तो किंग ने अब नए मर्चेंट्स को, जिनको लिबरल्स कहा गया, क्योंकि इन्होंने कहा कि आज़ाद करो, ट्रेडिंग के, ट्रेडिंग के जो रूल्स हैं उनको जो है वो थोड़ा फ्री करो, सबको मौका दो ट्रेड करने का। ठीक है, नहीं समझे? देखिए जिस तरह एरिस्टोक्रेटिक क्लास नहीं चाहती थी कि कोई जो है वो एरिस्टोक्रेट बने, कोई लॉर्ड बने, बैरन बने, नाइट बने, ठीक है, यानी कि लिमिटेड रखना चाहते थे, उसी तरह जो नए मर्चेंट निकले थे वो भी लिमिटेड रखना चाहते थे कि कोई मर्चेंट ना बने, उनकी जो है वो मोनोपोली रहे, उनके बोर्ड्स, उनके जो डायरेक्टर बने, उन्होंने शेयर होल्डिंग जो है वो शुरू कर दी कि इनके शेयर होल्डर्स जो हैं वो यानी सर्टेन इकोनॉमिक जो है वो वेल्थ रखने वाले लोग ही मर्चेंट्स बने। लेकिन अन्य जो लोग जो धीरे धीरे मर्चेंट डेवलप हुए, ठीक है, जो जिनके पास पैसा इकट्ठा हुआ, उन्होंने लिबरल अप्रोच अपनाई, उन्होंने कहा कि सबके लिए ओपन करो, तो वो लिबरल्स कहलाए फिर। तो किंग को लगा कि अगर जब जो ट्रेडिशनल, अब ये मर्चेंट सोलहवां, सोलहवीं से अठारहवीं सदी के जो मर्केंटाइल इकोनॉमी के मर्चेंट्स हैं, ये जब हावी होने लगे किंग पर, तो किंग ने साथ देना शुरू कर दिया लिबरल्स का, राइट। तो हमें यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज जो हैं वो डेवलप होती हुई नजर आती हैं लाइन से। कब? एटीन सेंचुरी के बाद, एटीन सेंचुरी से ट्वेंटी सेंचुरी तक कई कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज हमें नजर आई, या कई मोनार्कीज भी हैं लेकिन वो काफी हद तक लिबरल्स के मतलब प्रेशर में रही। ठीक है, आई होप ये आपको समझ आया हो। नेक्स्ट चीज है लिबरलिज्म और दूसरा जो है वो लाइजी फेयर। लाइजी फेयर क्या बोलता है कि राज्य जो है वो कंट्रोल नहीं करेगा कि ट्रेड कैसे होगा, मार्केट कंट्रोल करेगा कि ट्रेड कैसे होगा। यानी किंग या जो बसा बसाया मर्चेंट जो ऑर्डर है ये डिसाइड नहीं करेंगे कौन ट्रेड करेगा कौन नहीं ट्रेड करेगा, सबको आजादी हो ट्रेड करने की। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, the capitalist mode of production however may exist within societies with the differing, uh, differing state systems, example liberal democracy और फासिज्म। अब जो कैपिटलिज्म है वो अलग-अलग तरह के जो स्टेट ऑर्डर्स हैं, यानी कि मान लीजिए कोई लिबरल डेमोक्रेसी है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में भी कैपिटलिज्म फल फूल रहा है, प्रॉपर एब्सोल्यूट मोनार्की में भी कैपिटलिज्म फल फूल रहा है, ठीक है, लिबरल डेमोक्रेसी में कैपिटलिज्म फल फूल रहा है, फासिस्ट रिजीम्स में कैपिटलिज्म फल फूल रहा है, तो कैपिटलिज्म को फर्क नहीं पड़ रहा, कैपिटलिज्म हर जगह काम कर रहा है, ठीक है। आगे देखिएगा, नाउ कैपिटलिज्म को अगर आप एज अ डेफिनेशन देखना चाहें तो क्या है। अब आप ये सोचेंगे सर कैपिटलिज्म आप समझा तो दिए लेकिन डेफिनेशन डिफाइन तो करें। Capitalism is the economics and social system. क्या है ये? इकोनॉमिक और सोशल सिस्टम है, and also the mode, mode of production in which the means of production are predominantly privately owned and operated for profit and distribution and exchange is mainly market economy. Sir के ऊपर से निकला, समझाता हूं। कैपिटलिज्म क्या है बेसिकली? कैपिटलिज्म एक इकोनॉमिक ऑर्डर है, एक सोशल ऑर्डर है, यानी कि कैपिटलिस्ट सोशल ऑर्डर है, सो दैट मींस कुछ लोग होंगे जो कैपिटलिज्म करते होंगे तो उनको कहते हैं कैपिटलिस्ट लोग, ठीक है। कुछ लोग होंगे जो कैपिटलिज्म को फॉलो करते होंगे, तो कैपिटलिज्म के तहत जो एम्प्लॉयड है वो प्रोलेटरेट है। और ये एक इकोनॉमिक ऑर्डर है। इकोनॉमिक एस्पेक्ट समझाता हूं। तो कैपिटलिज्म एक ऐसा इकोनॉमिक ऑर्डर है जिसमें एक व्यक्ति या एक ऑर्गेनाइजेशन जो भी प्रोड्यूस तैयार कर रहा है, क्योंकि यहां पर बिजनेस हो रहा है, राइट, यहां पर व्यापार हो रहा है, इकोनॉमिक सिस्टम है तो व्यापार हो रहा है मतलब, और अगर व्यापार हो रहा है तो किसी कमोडिटी का हो रहा होगा, और अगर कोई कमोडिटी है तो या तो वो कमोडिटी नेचुरली नेचर प्रोवाइड कर रही होगी, उसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ता होगा, या तो उसको प्रोड्यूस करना पड़ता होगा। प्रोड्यूस करने का माध्यम पहले मैनुअल था और फिर मशीनें होने लगी, इसीलिए कैपिटलिज्म ने बूम पकड़ा, ठीक है। तो कैपिटलिज्म में बेसिकली प्रोडक्शन होता है, ठीक है, और जो भी प्रोड्यूस है, जो भी प्रोड्यूस है, ठीक है, वो प्राइवेट होता है, यानी कि उस जो भी प्रोडक्ट तैयार हो रहा है ना, उस प्रोडक्ट को तैयार करने का जो भी माध्यम है, यानी कि मान लीजिए जहां पर प्रोडक्ट तैयार हो रहा है यानी कि लैंड, ठीक है, जिस बिल्डिंग में प्रोडक्ट तैयार हो रहा है यानी इंफ्रा, जिस मशीन से प्रोडक्ट तैयार हो रहा है यानी कि मशीन्स जो है, राइट, ये स-, और जो उस इ-, इस सारे काम को मैनेज करने के लिए जो मैनेजमेंट है, ठीक है, ये सारी क्या है, ये प्राइवेटली ओन्ड है, यानी राज्य की नहीं है, सरकार की नहीं है, किसी पब्लिक की नहीं है, किसी ग्रुप की नहीं है, किसी एक व्यक्ति, उस व्यक्ति का परिवार या किसी एक ऑर्गेनाइजेशन की हो सकती है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज आपको क्या समझनी है, प्राइवेटली ओन्ड है, प्राइवेट है।
ठीक है, तो राज्य का नहीं है। कैपिटलिज्म में जो भी ऑर्गेनाइजेशन है वो राज्य का नहीं है। दूसरी चीज, ऑपरेटेड फॉर प्रॉफिट, जो भी प्रोड्यूस तैयार हो रहा है वो बेचने के लिए किया जा रहा है, वो प्रॉफिट बनाने के लिए किया जा रहा है, वो सोशल सर्विस नहीं है। ठीक है, वो क्या है, प्रॉफिट बनाने के लिए किया जा रहा है। दैट मीन्स जो बिकेगा वही दिखेगा, है ना। जो चीज बिक सकती है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में, जो चीज बिक सकती है केवल उसी चीज का, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में केवल उसी वस्तु, उसी आइडिया, उसी प्रोडक्ट की वैल्यू है जो बिक सकता है। ठीक है, जिसको ज्यादा से ज्यादा लोग कंज्यूम करने के लिए तैयार हैं। यहां पर आपको थोड़ा सा माथा आपका ठनकाना पड़ेगा कि ज्यादा से ज्यादा लोग कंज्यूम करने के लिए तैयार हैं या तैयार किए जा सकते हैं। ऐसा भी तो हो सकता है ना कि आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को किसी पर्टिकुलर तरह के प्रोडक्ट को तैयार करने के लिए, कंज्यूम करने के लिए तैयार करें। मान लीजिए भारतीय सरकार किसी एक कंपनी को एंडोर्स करने लग जाए कि ये, मान लीजिए भारतीय सरकार ने पेटीएम को एंडोर्स किया, भारतीय सरकार ने पतंजलि को एंडोर्स किया, ठीक है, किसी एक जो है वो पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को एंडोर्स सरकार करे, ये तो डायरेक्टली किया ना, इनडायरेक्टली कई तरीकों से किया जाता है। ठीक है, सो कैपिटलिज्म में जो भी प्रोड्यूस तैयार हो रहा है उस प्रोड्यूस को तैयार करने के लिए जो भी चीज लगेगी, लैंड लगेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर लगेगा, टेक्नोलॉजी लगेगी, मैनेजमेंट लगेगी, लेबर लगेगी, लेबर भी तो लगेगी ना, ये सारी प्राइवेटली ओन्ड है, किसी व्यक्ति और उसके परिवार और उसके ऑर्गेनाइजेशन द्वारा ओन किया जाएगा, प्राइवेटली ओन्ड है, राज्य का नहीं होगा। दूसरी चीज प्रॉफिट के लिए किया जाएगा, ठीक है। और तीसरी चीज डिस्ट्रीब्यूशन और एक्सचेंज, यानी ये जो भी प्रोड्यूस तैयार हुआ है ये प्रोड्यूस कहीं ना कहीं तो बेचा जाएगा ना, और बेचा जाएगा ओपन मार्केट में, एक मार्केट इकोनॉमी में बेचा जाएगा। यानी कि एक ओपन मार्केट या एक मार्केट इकोनॉमी क्या होती है, जहां पर रिस्ट्रिक्शंस कम होती हैं, होती हैं लेकिन रिस्ट्रिक्शंस कम होती हैं। यानी मान लीजिए कि एक व्यक्ति जो है वो एक व्यक्ति कुछ एक जमीन खरीदता है, वहां पर एक बिल्डिंग बनाता है, उसके नीचे मशीन लगाता है, कुछ लेबर्स को हायर करता है और एक प्रोडक्ट तैयार करता है। अब उस प्रोडक्ट को वो प्रॉफिट चाहता है अगर उस प्रोडक्ट से, तो उसको बेचना पड़ेगा ना, ऑब्वियसली कॉमन सेंस है। बेचेगा कहाँ? मार्केट में। और मार्केट, और अगर वो बेचना चाह रहा है और वो मार्केट एस्टेब्लिश्ड है, तो उस मार्केट को वहां पर प्रेजेंट होने की अथॉरिटी कौन दे रही है? वहां की गवर्निंग बॉडी। तो वहां की गवर्नमेंट जो है वो इस तरह के मार्केट के कानून बनाए कि ज्यादा से ज्यादा जो है वो मुनाफा हो सके। सो दैट मीन्स एक कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में सोसाइटी चाहिए, एक ऐसी सोसाइटी जो ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट्स को कंज्यूम करे।
एक ऐसी गवर्नमेंट जो ऐसा मार्केट बनाकर रखे जहां पर ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट्स बिक सके, ठीक है। तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के लिए एक स्पेसिफिक सोसाइटी और एक स्पेसिफिक गवर्नमेंट ऑर्डर चाहिए होता है। और कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है क्या? खुद एक, एक इकोनॉमिक ऑर्डर है, ठीक है। आगे देखिए, but usually considered to involve the right of individuals and corporations to trade using money in good service, labour and land, ठीक है। लेकिन एक यूजुअल कॉन्सेप्ट क्या है कि सोसाइटी क्या खरीदेगी उस इंडिविजुअल का राइट है, वो, वो खुद चूज कर सकता है। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल हम टूथपेस्ट करते हैं, काफी लंबे समय तक तो टूथपेस्ट का वर्ड कोलगेट ही बना रहा। इनफैक्ट आज भी कई लोग टूथपेस्ट ना बोलकर कोलगेट कहते होंगे, ठीक है। तो Colgate is actually a product है टूथपेस्ट, लेकिन ब्रांड है कोलगेट। कोलगेट ब्रांड उस प्रोडक्ट टूथपेस्ट को बेच रहा है, लेकिन टूथपेस्ट जो है वो कोलगेट ब्रांड से सिनोनिमस हो गया, ठीक है। ये एक मार्केट इकोनॉमी में नहीं होता। एक मार्केट इकोनॉमी में कई सारे ब्रांड्स होंगे, ठीक है। एक मार्केट इकोनॉमी में कोई एक प्रोडक्ट किसी एक ऑर्गेनाइजेशन, मान लीजिए गवर्नमेंट द्वारा दिया, अब मान लीजिए कल को टूथपेस्ट जो है वो केवल सरकार बेचना शुरू कर दे, है ना। जैसे एजुकेशन केवल सरकार देगी या प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस भी दे सकती हैं, ठीक है। हेल्थ केयर केवल सरकार दे या प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन भी दे सकती हैं। जैसे रेलवेज जो है वो केवल सरकार दे रही है अभी, है ना। ट्रा-, रेलवे द्वारा, रेलवेज द्वारा ट्रांसपोर्टेशन की जो सहूलियत है वो भारतीय सिटीजन्स को केवल सरकार दे रही है, क्या और ऑर्गेनाइजेशंस भी दे सकती हैं, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन? तो कुछ ऐसी और कुछ जो है वो ऐसी इंडस्ट्रीज, ऐसी कंपनीज जो है वो नेशनलाइज्ड हैं जो कि स्टेट द्वारा चलाई जा रही हैं, और कुछ जो है वो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी द्वारा जो है वो प्राइवेटाइज्ड हैं, ठीक है। तो समझ रहे हैं आप। तो यहां पर सोशलिज्म और कैपिटलिज्म में डिफरेंस। सोशलिज्म कहता है कि बड़ी ऑर्गेनाइजेशन नेशनलाइज होनी चाहिए, ठीक है। कैपिटलिज्म कहता है कि सभी तरह के प्रोडक्ट जो है वो प्राइवेटली ओन्ड हो, यानी रेलवेज प्राइवेट हो, बैंकिंग प्राइवेट हो, हेल्थ केयर प्राइवेट हो, एजुकेशन प्राइवेट हो। क्या भारत उसी डायरेक्शन में बढ़ रहा है? और ये कितना हद तक सही है भारत की इकोनॉमी के लिए? क्या ये ठीक है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी या सोशलिस्टिक अप्रोच भारत की बेटर थी? ठीक है, ये सवाल हम धीरे-धीरे डेवलप करेंगे। सो आई होप आपको जो है वो कैपिटलिज्म की डेफिनेशन समझ आई होगी। आगे बढ़ते हैं ना, अब थोड़ा सा इतिहास देख लेते हैं कैपिटलिज्म का, ब्रीफ हिस्ट्री, ठीक है। Now although some features of capitalist organization existed in ancient world, example in early Roman Empire, the medieval caliphate in the Middle East, capitalist economic practices became institutionalized in England.
between 16th and 19th centuries and spread throughout Europe and across political and cultural frontiers. देखिए इस एक पैराग्राफ में, ज़्यादा डीप में नहीं जाऊंगा मैं, सिर्फ इस एक पैराग्राफ में बिल्कुल जो है वो बेसिक बताया कि कहाँ कहाँ पर कैपिटलिस्ट इकोनॉमी थी, ठीक है। सो रोमन एम्पायर में कैपिटलिस्ट इकोनॉमी देखने को मिलती है। दैट मीन्स कोई एक ऐसा बिजनेस जो कि प्राइवेटली ओन्ड हो, कोई एक ऐसा बिजनेस जो प्राइवेटली ओन्ड है और प्रॉफिट के लिए किया जा रहा है और किसी ओपन मार्केट में उसका प्रोडक्ट जो है वो, या किसी मार्केट इकोनॉमी में उसका प्रोडक्ट सेल हो रहा है, वो जनता में बांटा नहीं जा रहा। मान लीजिए ऐसा भी तो हो सकता है ना, प्राइवेटली ओन्ड है, प्रॉफिट के लिए कर रहा है, ठीक है, लेकिन सरकार को जा रहा है वो, है ना, नहीं, वो मार्केट को जा रहा है। जो चीज़ मार्केट में जाएगी वो मार्केट में रेगुलेट होगी फिर, ठीक है। तो ऐसा रोमन एम्पायर में भी था, ऐसा जो है वो मिडिवल खैलीफेट में भी था, ठीक है, कि प्राइवेटली ओन्ड मर्सनरीज हुआ करते थे ना पहले, तो ऐसी ट्राइब्स थी जिनका बिजनेस ही था लड़ना, मंगोल ट्राइब्स थी खास तौर पे, कई मंगोल ट्राइब्स थी जिनका बिजनेस ही था लड़ना, राइट। सो नॉट उनकी बात नहीं करते हैं, लड़ाकू ट्राइब्स की बात नहीं करेंगे, लेकिन कई ऐसे बिजनेस थे जो प्राइवेटली ओन्ड है, यानी राज्य द्वारा ओन्ड नहीं थे, प्रॉफिट के लिए किए जाते थे और मार्केट में बेचे जाते थे। तो अगर आप इस हिसाब से कहेंगे, अगर आप ये स्ट्रिक्ट डेफिनेशन में जाते हैं, तो ऐसे तो हर जगह ही, हर जगह ऐसे ही छोटे मोटे बिजनेस थे। मान लीजिए अगर आप किसी, मतलब अगर आयरन स्मिथ की बात करते हैं, यानी किसी भी तरह का कोई स्मिथ है, ठीक है, यानी लोहार है, मान लीजिए एंशिएंट भारत का जो लोहार है उसका जो लोहे बनाने का जो बिजनेस है वो प्राइवेटली ओन्ड है, है ना, वो खुद जो है वो लोहा अपना जो है वो एक्सट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है, उस लोहे को खुद स्मेल्ट कर रहा है, खुद प्योरीफाई कर रहा है, ठीक है, और से जो है वो लोहे को बाहर निकाल रहा है और फिर उससे जो है वो पीट पीट कर कटार बना रहा है, तलवार बना रहा है, जो भी प्रोडक्ट तैयार कर रहा है, और वो फिर उसे बेच रहा है। तो ये तो राज्य द्वारा कंट्रोल्ड है ही नहीं। तो आप कहेंगे कि ऐसे बिजनेस भी थे लेकिन उनकी संख्या बड़ी नहीं थी, और खास तौर पे स्मिथ जैसा बिजनेस है वो तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टेट का यही जो है वो कंट्रोल रहता था। मान लीजिए, ठीक है, एग्जांपल देता हूँ, डीआरडीओ क्या बनाता है, भारत के लिए हथियार बनाता है, ठीक है। तो क्या आप ये, क्या आप कोई व्यक्ति घर में हथियार बना सकता है? वैसे यूपी में कट्टे बन रहे हैं बढ़िया घर में, ठीक है, हर जगह ही बन रहे हैं कट्टे घर में, मतलब राज्यों में, कहने का मतलब राज्यों में कुछ ऐसे पर्टिकुलर शहर होंगे जहां पर जो है वो कट्टे बनते होंगे, यानी कि कट्टा समझते हैं आप, जो डोमेस्टिक वेपन होता है, क्या बोलते हैं इसको, जो ट्रक का स्टीयरिंग का पाइप होता है, इससे बन जाता है, है ना, फट के फ्लावर हो जाता है जो, ठीक है। सो राज्य जो है वो अनुमति नहीं दे सकता कि कोई हथियार बनाए, गैर कानूनी है वो सब बनाना, ठीक है। सिमिलरली एंशिएंट टाइम में भी राज्य अनुमति नहीं दे सकता था कि कोई खुलकर हथियार बनाए। आप जो है वो अपने घर के लिए लोहे का सामान तैयार कर सकते हैं, लेकिन आप बड़े लेवल पर हथियार किसी को नहीं बेचेंगे, राज्य उस चीज़ को रेगुलेट करेगा।
राइट। और एक मार्केट वाली इकोनॉमी में राज्य जो है वो इतने बड़े हद तक रेगुलेट नहीं कर सकता, राज्य नहीं बता सकता कि आप क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते, ठीक है। तो एंशिएंट पीरियड में भले ही वहाँ पर ट्रेडिशनल, मतलब ट्रेडिशनल पीरियड में भले ही हमें Capitalism की झलक नजर आती है, लेकिन उस बड़े हद तक नहीं जैसा कि प्रेजेंट डे में मौजूद है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Now, with the emergence of modern nation states in the 16th to 18th centuries, mercantilism, economic theory that the prosperity of a nation depends upon its capital or economic assets as represented by gold and silver, and that the volume of the world economy and the international trade is unchangeable, encouraging protectionist role for government became dominant in Europe. अब ये इतना लंबा पूरा पैराग्राफ मैंने गा दिया, अब इसको समझाता हूं, ठीक है, समझिएगा। यूरोप में, यूरोप में नेशन बनाने की आइडियोलॉजी कैसे डेवलप हुई, मैंने क्या बताया था आपको कि जब लोगों के अंदर एक भावना आने लगी कि सिमिलर कल्चर के लोग जो है वो एक सिमिलर अगर ज्योग्राफिकल रीजन में रहते हैं तो वो अपने आप को एक देश घोषित कर दें। लेकिन देश घोषित करने की ये इतनी उतावलापन आया क्यों? क्योंकि राज्य होगा तो सरकार होगी, सरकार होगा तो ट्रेड के लिए क्या होंगे, कानून होंगे, और अगर ट्रेड के लिए लॉ होगा तो ट्रेड को क्या किया जा सकता है, कंट्रोल। तो कौन ट्रेड करेगा, कौन कंट्रोल नहीं करेगा, सॉरी कौन ट्रेड करेगा, कौन ट्रेड नहीं करेगा, कितना ट्रेड होगा, कैसे ट्रेड होगा, कौन निर्धारित करेगा, राज्य। तो अगर आप अपना देश बना लें तो आप ट्रेड को कंट्रोल कर सकते हैं बेसिकली, मतलब तो ओवरऑल मतलब यही बना ना। इसीलिए ज्यादा से ज्यादा मर्चेंट्स जो नए डेवलप हो रहे थे उन्होंने लोगों को प्रोत्साहित किया कि राज्य की डिमांड करनी शुरू करो ताकि राज्य बने और हम उस राज्य का क्या इकट्ठा करें, ट्रेडिंग राइट्स अपने कंट्रोल में रखें, ठीक है। क्योंकि उसकी जो भी सरकार होगी, चाहे वो मोनार्कियल हो, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलप, अ, मोनार्की हो या एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक हो, उसको मर्चेंट्स जो हैं वो कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो यूरोप में नेशन स्टेट्स जैसे जैसे, अब आप कहेंगे सर आप इतनी डार्क बातें कैसे बोल देते हैं, भैया सच्चाई है, ये ब्रूटल सच है। अगर आपको एंजाइटी होती है ब्रूटल सच से तो आपको बैठकर एक गिलास पानी पी लेना चाहिए, है ना, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। थ्योरी है ये, ये ऐसी थ्योरी है जो काफी हद तक प्रूव हो चुकी है, ठीक है, और ऐसा ही हुआ था। जो मर्चेंट्स डेवलप हुए हैं, जो second phase of merchant develop हुए हैं, राइट, मैंने आपको बताया था ना, किंग, किंग, अ, के बाद जो मर्चेंट्स आए और फिर जो मर्चेंट्स आए, ये जो लिबरल्स हैं, ठीक है, यही लिबरल्स जो है वो नए नेशन की डिमांड कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो किंग और मर्चेंट जो पूरे बिजनेस को पकड़ कर बैठे हैं, ये जो नए मर्चेंट्स हैं ये बिजनेस अपने हाथ में नहीं ले पा रहे हैं। तो इन्होंने कहा कि हम राज्य ही अलग बना लेंगे, हम स्टेट ही अलग बना देंगे, और अगर हम स्टेट अलग बना देते हैं, ठीक है, तो हम जो है वो ट्रेडिंग को कंट्रोल करेंगे, ठीक है।
देखिएगा स्टेटमेंट को फिर से देखते हैं। तो with the emergence of modern nation states in the sixteenth and eighteen to the eighteen centuries, mercantilism, mercantilism encouraging a protectionist rule, uh, mercantilism became dominant in Europe. ठीक है, अगर मैं ये ब्रैकेट में जो है इसको ना पढ़ूं तो इस स्टेटमेंट का मतलब ये है कि जैसे जैसे नेशन स्टेट डेवलप होते गए तो मर्केंटलिज्म जो है वो डोमिनेट करता गया यूरोप को। ठीक है, इसको उल्टा भी कहें, जैसे जैसे मर्केंटलिज्म डोमिनेट करता गया तो नेशन स्टेट्स जो है वो धीरे धीरे यूरोप में बनते गए, किंगडम्स खत्म होती गई, है ना। किंगडम्स क्यों खत्म होती गई? क्योंकि मर्चेंट्स को अपने अपने लिए जो है वो अपना political इन्फ्लुएंस का स्फीयर चाहिए था। बहुत रफ सा एक स्टेटमेंट मैं आपको देता हूं और बहुत हद तक उसमें सच्चाई है भी और कॉन्ट्राडिक्टरी भी है। और कहने का, कहना मैं ये चाहता हूं कि प्रेजेंट डे दुनिया में कोई देश नहीं है, केवल बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिन्होंने दुनिया के ज्योग्राफिकल जो मतलब दुनिया की पूरी जो ज्योग्राफी है उसको आपस में बांट लिया है। ठीक है, इस, इस कंक्लूजन तक मैं आपको पहुंचाऊंगा आगे, राइट। लेकिन अभी यहां पर देखिए इस स्टेटमेंट में क्या बोला कि नेशन स्टेट्स के डेवलप होने की वजह से मर्केंटलिज्म ने जो है वो डोमिनेट किया यूरोप को। इस स्टेटमेंट को समझते हैं, फिर ये ब्रैकेट में जो है इसको लेकर आएंगे, है ना। तो स्टेटमेंट क्या बोल रहा है कि जो नेशन स्टेट है इसकी वजह से मर्केंटलिज्म डेवलप हुआ यूरोप में। मर्केंटलिज्म क्या है कि मर्केंटलिज्म कैसे डेवलप हुआ? ग्लोबल ट्रेड के डेवलप होने से, है ना। सो ग्लोबल ट्रेड के डेवलप होने से जो ट्रेडिशनल एरिस्टोक्रेट्स हैं उन्होंने ट्रेड करना शुरू किया और वो मर्चेंट्स में डेवलप हुए। उनके ट्रेड करने की वजह से और एक और मर्चेंट क्लास उठ खड़ी हुई, मिडिल क्लास उठ खड़ी हुई। और अब ये मिडिल क्लास जो है वो लिबरल्स हैं और ये कह रहे हैं कि हमें भी ट्रेड करने दो, हमारे जो है वो एक अलग से नेशन स्टेट चाहिए। ठीक है, तो नेशन और फिर नेशन स्टेट डेवलप हुए नए, और अब इन नेशन स्टेट्स में जो गवर्नमेंट्स हैं इन गवर्नमेंट ने जो है वो ट्रेडिंग रूल क्रिएट किए, ठीक है, और फिर उन ट्रेडिंग रूल्स के दम पर फिर से क्या हुआ, उन सब नेशन स्टेट्स को भी अपने आप को मजबूत करना है, तो उन्हें भी क्या करना है, उन्हें भी तो मर्केंटाइल इकोनॉमी को ही फॉलो करना है। तो ये लूप है, ठीक है, ये एक ऐसा लूप है, आपको दोनों एंड्स लूप है और स्टिल दो एंड्स है, ठीक है। दो एंड्स क्या क्या है, नेशन स्टेट्स और mercantile economy. So nation states के डेवलप होने से मर्केंटाइल इकोनॉमी डेवलप हुई, या मर्केंटाइल इकोनॉमी के डेवलप होने से नेशन स्टेट्स डेवलप हुए, दोनों ही आप बातें कह सकते हैं। अब देखते हैं ब्रैकेट में क्या है। यहाँ पर इस ब्रैकेट में मर्केंटलिज्म को डिफाइन किया है। मर्केंटलिज्म क्या है? एक इकोनॉमिक थियरी है that the prosperity of a nation depends upon its capital. ठीक है, इकोनॉमिक थियरी क्या है कि एक नेशन तभी प्रॉस्पर करेगा जब उसके पास भरपूर कैपिटल होगा। और कैपिटल क्या होता है? लैंड, लेबर एंड मनी। ठीक है, क्या क्या होता है कैपिटल? लैंड, लेबर और पैसा, धन, सोना और चांदी। ठीक है, सो एक राज्य तभी प्रॉस्पर करेगा जब उसके पास लैंड होगा, लेबर होगा और सोना चांदी होगा। और इकोनॉमिक, इन्हीं को इकोनॉमिक एसेट्स कहा जाता है, as represented by gold and silver. ये आ गया मनी वाला हिस्सा। एंड द, अब ये नेक्स्ट वाला जो पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए आपको। And the volume of the world, अब अगर किसी राष्ट्र की, अगर अब किसी नेशन की वेल्थ उसके गोल्ड और सिल्वर पर डिपेंड करती है, तो इस धरती पे गोल्ड और सिल्वर की जो संख्या है वो सीमित है। जो quantity of gold and silver is limited in on this earth, right, on our earth. धरती की सतह है और उसके नीचे जितना भी गोल्ड और सिल्वर है वो सीमित संख्या में है, राइट। दैट मीन्स जितने भी नेशंस होंगे उनकी जो भी वेल्थ होगी वो सीमित रहेगी, वो बढ़ नहीं सकती, ठीक है। And that the volume of the world economy and international trade is unchangeable, है ना। दैट मीन्स मान लीजिए कि एक, एक किलो सोने में सौ किलो कोई भी आमुख प्रोडक्ट मिल रहा है, सो दैट मीन्स सोना कितना भी होगा इसी रेट से मिलेगा। दैट मीन्स आप केवल इसी रेट पे ट्रेड कर सकते हैं। ये बात है, यही तो मतलब है ना। गोल्ड और सिल्वर के लिमिटेड होने का मतलब क्या है कि ट्रेड भी लिमिटेड है, है ना। यहां पर एक चीज उभर कर आती है, इन्फ्लेशन, ठीक है। अगर एक किलो सोने में सौ प्रोडक्ट, सौ प्रोडक्ट आप खरीद सकते हैं, सौ यूनिट प्रोडक्ट खरीद सकते हैं, और इस सौ यूनिट प्रोडक्ट को तैयार करने में अगर आपकी हजार यूनिट लेबर लग रही है, तो ये तो फंस गई ना इकोनॉमी। तो अगर आपको इकोनॉमी को रेगुलेटेड रखना है तो इसे सौ प्रोडक्ट से दस प्रोडक्ट करना पड़ेगा और इसे हजार यूनिट से दस हजार यूनिट लेबर करना पड़ेगा, यानी मार्केट में इन्फ्लेशन लाना पड़ेगा, तभी इकोनॉमी में एक चक्र बना रहेगा, ठीक है। अदरवाइज इकोनॉमी फंस जाएगी। समझाऊँगा इन्फ्लेशन क्या है, लेकिन आप बेसिक पकड़िए, राइट। सो इंटरनेशनल ट्रेड का जो वॉल्यूम है वो अनचेंजेबल है, क्यों? क्योंकि गोल्ड और सिल्वर की मात्रा सीमित है। एनकरेजिंग, और अगर गोल्ड और सिल्वर की मात्रा सीमित है, दैट मीन्स कितना ट्रेड होगा कितना ट्रेड नहीं होगा इसको आपको प्रोटेक्ट करके रखना पड़ेगा, उस गोल्ड और सिल्वर को भी प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, उस ट्रेड को भी प्रोटेक्ट करके रखना पड़ेगा, कहीं ऐसा ना हो कि जितना गोल्ड और सिल्वर है उतना ट्रेड हो जाए, उसके बाद क्या करेंगे, है ना। तो आपको एक encouraging a protectionist role for government. तो मर्चेंट्स और गवर्नमेंट का क्या आपस में लेना देना है कि देखिए उस समय गवर्नमेंट किसके हाथ में थी, तब गवर्नमेंट हाथ थी, अ, गवर्नमेंट थी किसके हाथ में, किंग के हाथ में, जब मर्केंटाइल इकोनॉमी शुरू हुई, राइट। सो मर्चेंट्स लेके आए अपने पास गोल्ड कि हमारे पास गोल्ड और सिल्वर है जो कि तुम्हारे पास नहीं है। ऑब्वियसली किंग के पास था लेकिन उस संख्या में नहीं था जितना मर्चेंट्स के पास हो गया था। और मर्चेंट्स ने कहा कि आज नहीं तो कल हम जो है वो इकोनॉमी को रेगुलेट करेंगे, तो भला यही है कि तुम्हारे पास अगर लेजिस्लेशन की शक्ति है, तुम चर्च को मनाओ और अपने साथ जोड़ो और हम तीनों मिलकर जो है वो दुनिया पर शासन करते हैं। और वही हुआ, किंग ने जो मर्चेंट्स है उनके साथ जुड़कर ऐसी गवर्नमेंट्स प्रिपेयर करी और उन गवर्नमेंट ने ऐसे लॉज बनाए जिनके तहत मार्केट को रेगुलेट किया जा सके, ठीक है। तो इस तरह जो है वो नेशन स्टेट्स, ठीक है, तो यहां पर मर्केंटिलिज्म आपको समझ आया क्या है, और नेशन स्टेट्स, नेशन स्टेट्स के आ जाने की वजह से मर्केंटिलिज्म डेवलप हुआ और मर्केंटिलिज्म की वजह से नेशन स्टेट्स डेवलप हुआ कहां पर, यूरोप में। आई होप कॉन्सेप्ट आपको समझ आया होगा। आगे बढ़ते हैं। Next is the classical tradition in capitalist economics thought emerged in Britain in the late 18th century with Adam Smith, David Ricardo and John Stuart Mill as well as Jean Baptiste Say in France. देखिए अब यूरोप में अगर ये मर्केंटाइल इकोनॉमी चल रही है और ये सारे कॉन्सेप्ट बांटने हैं तो आपको जो है वो यूनिवर्सिटीज क्रिएट करनी पड़ेंगी और स्कॉलर्स आपके पास आएंगे, वो अपनी थियरीज देंगे, उनको अप्रूव करना पड़ेगा और फिर वो लागू होंगी। तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी या मर्केंटाइल इकोनॉमी के एक बहुत बड़े एडवोकेट रहे एडम स्मिथ, लेकिन उन्होंने कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को थोड़ा सा सुधार के प्रस्तुत करने की कोशिश करी, ठीक है। डेविड रिकार्डो, नाम ध्यान रखेंगे आप इनके, जॉन स्टुअर्ट मिल और जॉन बैप्टाइज से, ठीक है, ये फ्रांस से हैं और ये तीनों आपको ब्रिटेन से मिलेंगे, ठीक है। और यहां पर आपको क्लियर हो गया ब्रिटेन और फ्रांस इसीलिए जो है वो बड़ी शक्तियां बनी, बड़ी ग्लोबल शक्तियां वर्ल्ड वॉर वन तक रही, क्योंकि इन्हीं के ही, ऐसा तो है नहीं फिलोसफर जो है वो जर्मनी के पास नहीं थे, बहुत सारे political philosophers, economic philosopher Germany से निकले हैं, लेकिन उनको क्रेडिबिलिटी ब्रिटेन और फ्रांस की यूनिवर्सिटीज नहीं दी। ऐसे तो यूनिवर्सिटी ऑफ बर्लिन जो है वो काफी क्रेडिबल थी, लेकिन वर्ल्ड वॉर वन तक ग्लोबल ऑर्डर ब्रिटेन और फ्रांस के कंट्रोल में था, ठीक है।
सो, ये एडम स्मिथ वगैरह इन्होंने कहा क्या, ये आगे मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा आगे आने वाले सेशन में, क्योंकि बहुत लंबी, लंबा चला जाएगा फिर सेशन अगर मैं अभी एडम स्मिथ की बात छेड़ दूं, क्योंकि एडम स्मिथ की जो पूरी पॉलिसीज हैं, जो फिलॉसफी है, वो अपने आप में एक बड़ा सेशन है। मैं आपको बेसिक बता देता हूँ। एडम स्मिथ बेसिकली, अ, स्पेशलाइजेशन, इन्हो-, इन्होंने प्रमोट किया स्पेशल, स्पेशलाइजेशन को। इन्होंने कहा कि हर एक काम को करने के लिए स्पेशल व्यक्ति होना चाहिए, यानी कि अगर कोई निट कर रहा है तो निटिंग के लिए स्पेशल व्यक्ति होना चाहिए, ठीक है। अगर कोई ड्राइव कर रहा है तो ड्राइविंग के लिए स्पेशलाइज, स्पेशल व्यक्ति होना चाहिए, ठीक है। सो दैट मीन्स आज प्रेजेंट डे में अगर, अगर कोई व्यक्ति गाड़ी चलाना जानता है तो उससे आप प्लेन तो नहीं उड़वाएंगे ना, अगर वो केवल गा-, गाड़ी चलाना जानता है तो, राइट। अगर कोई व्यक्ति मान लीजिए अगर उसने मैकेनिकल इंजीनियरिंग करी है तो आप उससे किसी का हार्ट ऑपरेशन तो नहीं करा सकते ना। तो ये व्यक्ति की प्रोफेशन में स्पेशलाइजेशन होनी चाहिए, ये आइडियोलॉजी एडम स्मिथ ने दी, ठीक है। और इसी को ही आगे डेवलप किया डेविड रिकार्डो ने, जॉन स्टुअर्ट मिल ने, ठीक है, इन्हीं के चले थे। आगे बढ़ते हैं। Now, important contributions to the theory of property are found in the earlier work of John Locke. John Locke के बारे में मैंने आपको बताया था कि सभी व्यक्ति को राइट टू प्रॉपर्टी होना चाहिए। Who had argued that right to private property is a natural right. उसने कहा कि इस धरती पर हर व्यक्ति के पास जमीन होनी चाहिए। अब देखिए, जॉन लॉक बोलता है राइट टू प्रॉपर्टी होना चाहिए, तो ये कैपिटलिज्म का सपोर्टर है, ठीक है, क्योंकि कैपिटल का हिस्सा है लैंड, राइट। लेकिन कम्युनिज्म आगे हम समझेंगे, कम्युनिज्म कहता है कि प्रॉपर्टी का फंडा ही खत्म करो, सारा झगड़ा ही प्रॉपर्टी को एक्वायर करने के पीछे है। तो यहां पर जॉन लॉक की कही हुई बातों को कार्ल मार्क्स किस तरह जो है वो कॉन्ट्राडिक्ट करेंगे, हमें ये कार्ल मार्क्स में आपको मैं समझाऊंगा। आज ही कम्युनिज्म को मैं थोड़ा सा डिफाइन करूंगा और अगले सेशन में मैं कार्ल मार्क्स की आइडियोलॉजी आपके सामने रखूंगा ना। नेक्स्ट देखिएगा, Adam Smith's criticism of the mercantile system in his The Wealth of Nations, ये बहुत इंपॉर्टेंट उनकी किताब है एडम स्मिथ की, Wealth of Nations of 1776 is often considered the beginning of classical political economy. Adam Smith को आप जो है वो मॉडर्न इकोनॉमी का जनक जो है वो मान सकते हैं, माना जाता है widely in fact. Smith devised a set of concepts that remain strongly associated with capitalism today, particularly his theory of invisible hand of the market, through which pursuit, pursuit of individual self-interest unintentionally produces a collective good for society. देखिए, एडम स्मिथ ने मर्केंटाइल इकोनॉमी को क्रिटिसाइज करते हुए कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के लिए कई सुझाव बताए, ठीक है, लेकिन उसने कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को बहुत बेहतरीन क्यों बताया और किस तरह कहा कि एक इनविजिबल हैंड है जो कि मदद कर रहा है सोसाइटी की, कैपिटलिज्म के अंदर एक इनविजिबल हैंड है जो कि सोसाइटी की मदद कर रहा है। आइए बताता हूं कैसे, ठीक है। मान लीजिए कोई एक व्यक्ति है और उसका मेडिकल का प्रोफेशन है, लेकिन वो सोचता है कि बिजनेस करना है बढ़िया, तो वो खुद भी रिसर्च कर रहा है और अपने अंदर उसने बंदों को भी अपॉइंट किया और फाइनली उसने कंक्लूजन निकाल लिया हार्ट सर्जरी का कोई, ठीक है, उसने कोई हार्ट सर्जरी का कोई ऐसा प्रोसीजर डेवलप कर लिया या हार्ट सर्जरी के लिए कोई इक्विपमेंट डेवलप कर लिया। अब ये जो इसने प्रोसीजर या इक्विपमेंट डेवलप किया है इसको ये बेचेगा, और ये सारा काम इसने क्यों किया? इसने सारा काम प्रॉफिट के लिए किया, ठीक है। लेकिन कल को मान लीजिए किसी व्यक्ति को हार्ट सर्जरी की जरूरत पड़ी और ये प्रोसीजर अब अवेलेबल है, तो उस व्यक्ति का तो फायदा हो गया ना। सो दैट इसको कहा गया इनविजिबल हैंड, क्योंकि भले ही इस मेडिकल एक्सपर्ट ने इस हार्ट सर्जरी के प्रोसीजर को अपने प्रॉफिट के लिए डेवलप किया था, लेकिन किसी का तो फायदा हो गया ना इससे, राइट। तो ये जो मर्केंटाइल और जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में ये जो इनविजिबल हैंड है, जो कि सेल्फ इंटरेस्ट है बेसिकली, ठीक है। मत मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है वो टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहा है किसी भी तरह की, मान लीजिए मोटर टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहा है, कोई वेपन बना रहा है, वो सेल्फ इंटरेस्ट में बना रहा है। अब उस टेक्नोलॉजी का किसी को फायदा होता है तो वो उसे इनविजिबल हैंड कहा किसी ने, किसने? एडम स्मिथ ने, ठीक है। कलेक्टिव गुड फॉर सोसाइटी। आगे देखिए, he criticized monopolies, tariffs, duties, another state and force restrictions of his time, and he believed that market is in most fair and efficient arbitrator of resources. देखिए उसने टैरिफ्स को, ड्यूटीज को, यानी कि अब देखिए सरकार जो है, किंग्स जो हैं वो खाली बैठकर खा रहे हैं, एरिस्टोक्रेट्स क्या हैं, खाली बैठकर खा रहे हैं। मिडिवल पीरियड में सारा काम सर्फडम्स कर रहे थे और इंडस्ट्रियलाइज, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद सारा काम कौन कर रहे हैं, जो प्रोलेटरेट है यानी लेबर। तो जो अपर वर्ग है वो अभी भी खा रहा है, ठीक है। जो मेडिवल टाइम था, जो अपर वर्ग था उसमें लॉर्ड्स थे, अब की बार कैपिटलिस्ट हैं, कैपिटलिस्ट बैठकर खा रहे हैं, ठीक है। तो सरकार जो है वो टैरिफ्स ड्यूटीज घटा दे या ना लगाए ताकि कैपिटलिस्ट को थोड़ा फायदा हो, और अगर उनको फायदा होगा तो वो अपने लेबर्स का भी फायदा करेंगे, क्योंकि वो लेबर्स का, एडम स्मिथ को ऐसा लगता था कि कैपिटलिस्ट लेबर्स का इसलिए घाटा कर रहे हैं क्योंकि सरकार उन पर बहुत ज्यादा टैरिफ लगा रही है। तो जो सरकारें हैं, जो किंग्स हैं, जो मोनार्कीज हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, वो अपने मुनाफे के लिए कैपिटलिस्ट लोगों पर कंट्रोल करना बंद कर दें ताकि मार्केट में जो प्रोडक्ट है वो सस्ता हो सके, क्योंकि इन ड्यूटीज की वजह से प्रोडक्ट का रेट जो है वो बढ़ जाता है, ठीक है। और इन टैरिफ्स, और देखिए अब यहां पर एडम स्मिथ जो है वो डिटेल में समझाने की कोशिश करी उन्होंने। उन्होंने ये बताया कि ये जो टैरिफ्स और ड्यूटीज की वजह से किस तरह गवर्नमेंट्स जो हैं वो प्रोडक्ट के रेट को जो है वो मैनिपुलेट कर सकती है। क्योंकि मान लीजिए अगर कल को गवर्नमेंट ने किसी प्रोडक्ट पर टैरिफ बढ़ा दिया, अगर ड्यूटी बढ़ा दी, तो ऑब्वियसली उसका रेट हाई हो जाएगा।
तो टैरिफ्स और ड्यूटीज के माध्यम से सरकार जो है वो प्रोडक्ट का रेट डिफाइन करे, ऐसा जो है वो एडम स्मिथ को लाजमी नहीं लगा और इसलिए, इसलिए उन्होंने क्रिटिसाइज किया। और इससे मोनोपोली क्रिएट हो जाती है। मोनोपोली भी क्रिएट होती है, क्यों? क्योंकि पहली बात तो सरकार की ही मोनोपोली है टैरिफ और ड्यूटीज लगाना, ठीक है। और दूसरी साइड इसको मोनो, इस सिस्टम की वजह से मोनोपोली को प्रमोशन इसलिए मिलता है क्योंकि जो भी बिजनेसमैन है वो यही सोचता है कि कंपटीशन को ख़त्म करें, क्योंकि रेट में, रेट अगर ऊपर और नीचे जाएगा उसका असर कंपटीशन पर पड़ेगा। मान लीजिए भारत में 30 तरह की नूडल्स बिक रही हों, ठीक है, और अगर उन 30 तरह की नूडल्स बिकने में मान लीजिए चार तरह के, चार तरह के जो है वो डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स लगते हैं, इमेजिन करते हैं, ठीक है, उसको बनाने में, और उनमें से किसी दो पर जो है वो ड्यूटीज बढ़ा दी गई बहुत ज़्यादा, और इन 30 में से 17 ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस थी जिनको ये दो बहुत महंगा पड़ता था ऑलरेडी, ये दो इंग्रेडिएंट्स ऑलरेडी बहुत महंगे पड़ते थे, इनको और ज़्यादा महंगा पड़ा, तो इन 17 कंपनियों ने अपने प्रोडक्ट का दाम बढ़ा दिया, इंक्रीज आ गया रेट में, लेकिन जो बाकी 13 है उनको जो है वो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा, तो उन्होंने दाम नहीं बढ़ाए। तो इन 17 जो प्रोड्यूसर्स हैं इनको तो घाटा हो गया ना, ठीक है, और इन 17 प्रोड्यूसर्स को घाटा हो जाए, ये चीज़ कंट्रोल करने की जो अथॉरिटी है, जो शक्ति है, किसके पास है? सरकार के पास है, ठीक है। और सरकार ऐसे ही करते करते 17, फिर कभी 20, कभी 25, और फिर बाद में पता चला कि केवल एक या दो ही, केवल एक या दो ही ऐसी नूडल्स बनाने वाली कंपनी रहेगी जो कि ये चारों के चारों इंग्रेडिएंट सस्ते में खरीद सकते हैं। वो किसकी मदद से? सरकार की मदद से। तो सरकार इस तरह मोनोपोली क्रिएट करने में मदद करती है, तो मोनोपोलीज क्रिएट हो जाती हैं, राइट। नेक्स्ट चीज, Smith's theory was improved by David Ricardo, one of the most influential economists of modern times, developed the law of comparative advantage. अब देखिए इसी एग्जाम्पल को लेकर चलते हैं। अभी यहाँ पर सरकार जो है वो रेट को मन-, मतलब चेंज या मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रही थी। अब मान लीजिए यही 30 की 30 नूडल्स बनाने वाली जो कंपनियां हैं, इन्हीं चार इंग्रेडिएंट्स को अलग-अलग तरी-, मतलब और नए इनोवेटिव तरीकों से एक्वायर करती है या प्रोसेस करती है या बनाती हैं, ठीक है। देखिएगा यहाँ पर डेफिनेशन एक बार देख लेते हैं, which explains how trade can benefit all parties involved as long as they produce goods with different relative cost, ठीक है। दैट मीन्स अगर ये सारे सिमिलर सिमिलर तरीके के इंग्रेडिएंट्स और एक ही मार्केट से खरीदेंगे तो गवर्नमेंट बहुत आसानी से सबको चकमा दे सकती है। मान लीजिए नूडल्स बनाने के लिए ये चार इंग्रेडिएंट्स की जगह दूसरे चार इंग्रेडिएंट्स यूज करना शुरू किए गए और तीसरे चार इंग्रेडिएंट्स यूज करना शुरू किए गए और वो अलग-अलग जगह से जो है वो एक्वायर किए जा रहे हैं। सो दैट मीन्स क्या हुआ, दैट मीन्स यहाँ पर रिलेटिव कॉस्ट बदल गई ना, ठीक है। अब मान लीजिए इन सत्रह में से किसी पाँच कंपनी को, पूरा मैं आपको एक्सप्लेन कर ही देता हूँ किस तरह काम करता है ये, ठीक है, ताकि आपके मन में शंका रह ही ना जाए, ठीक है। मान लीजिए भारत है, ये रफ सा डायग्राम है भारत का, ठीक है, ये भारत का पेनिनसुला और ये गुजरात वाला रीजन और ये नॉर्थ वाला रीजन, ठीक है। तो मान लीजिए एक कंपनी यहाँ पर है, एक कंपनी, एक कंपनी ईस्ट में है, एक कंपनी नॉर्थ में है और एक कंपनी वेस्ट में है, ठीक है। तो भारत में इंग्रेडिएंट्स जो है वो ईस्ट से इंपोर्ट किए जा रहे हैं, वेस्ट से आ रहे हैं, ठीक है, साउथ में भी आ रहे हैं, और नॉर्थ वाले को इंग्रेडिएंट्स जो है वो मान लीजिए नॉर्थ में कुछ इंग्रेडिएंट्स उग रहे हैं और टोटल इंग्रेडिएंट हमने रखे हैं चार, ठीक है। तो डिफरेंट रिलेटिव कॉस्ट का मतलब ये है कि यही चार इंग्रेडिएंट्स अगर ईस्ट वाले कंपनी को ईस्ट से ही मिल जाए तो उसके लिए सस्ता पड़ेगा। यही चार इंग्रेडिएंट्स अगर नॉर्थ साउथ वाली कंपनी को तीन यहाँ से मिल रहे हैं, तीन साउथ से मिल रहे हैं और एक ईस्ट से मिल रहा है, ठीक है, या एक मान लीजिए वेस्ट से मिल रहा है। तो कहने का मतलब कि रिलेटिव कॉस्ट जो है वो डिफरेंट हो, यानी कि मान लीजिए अगर फाइनली इन्होंने बनाई नूडल्स, ठीक है, लेकिन उस नूडल्स को बनाने के लिए इनको लगे सौ रुपये, इनको भी लगे सौ रुपये, इनको भी लगे सौ रुपये, तो आप कहेंगे सर ये रिलेटिव कॉस्ट तो बराबर हुई नहीं। लेकिन जो चार इंग्रेडिएंट्स हैं वो चार इंग्रेडिएंट्स मान लीजिए उस चार इंग्रेडिएंट्स एक जो पड़ा उसको बीस रुपए का पड़ा, एक चालीस का, ठीक है, एक पंद्रह का और एक पच्चीस का, ठीक है, हो गए यहाँ पर पंद्रह और ये चालीस, चालीस, अस्सी और बीस, सौ। तो वही चार इंग्रेडिएंट्स इस ईस्ट, अ, वेस्ट वाली जो कंपनी है इसको इतने रुपए के पड़े। वही चार इंग्रेडिएंट्स मान लीजिए साउथ वाली कंपनी को कितने के पड़ रहे हैं, ठीक है, एक प्रोडक्ट उसको तीस का पड़ा, एक प्रोडक्ट उसको बीस का पड़ा, एक पच्चीस का और एक दूसरा भी पच्चीस का, ठीक है। तो अब गवर्नमेंट जो है वो ऊंच नीच नहीं कर सकती, यानी कि कोई एक गवर्निंग अथॉरिटी जो है वो अब रेट को मोनोपोलाइज, मतलब मोनोपोली क्रिएट होने में थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस आ जाएँगी अब बेसिकली, और वो गवर्नमेंट के हाथ में मोनोपोली क्रिएट कर सकती है जब तक गवर्नमेंट स्ट्रांग है, राइट।
तो ये है डिफरेंट रिलेटिव कॉस्ट, बना सौ रुपए का ही, लेकिन इंग्रेडिएंट्स अलग-अलग, इंग्रेडिएंट्स जो है वो अलग-अलग जो है वो कॉस्ट रही इंग्रेडिएंट्स खरीदने की, ठीक है। Now in his the principle of political economy and taxation, ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं क्योंकि डेविड रिकार्डो ने कुछ इसी तरह समझाया। मैं डेविड रिकार्डो जो आपको बताऊंगा तो वहां पर क्लियर कर दूंगा उन्होंने जो एग्जाम्पल्स दिए हैं, ठीक है। The principles of political economy and taxation of 1817 which supports the economic case for free trade, a cornerstone of capitalist thinking, ठीक है। डेविड रिकार्डो ने किस चीज को प्रमोट किया? फ्री ट्रेड को। डेविड रिकार्डो ने कहा कि फ्री ट्रेड होनी चाहिए, यानी कि सभी प्रोड्यूसर्स को मौका मिलना चाहिए सामान बेचने का। कोई एक गवर्निंग अथॉरिटी या जो मार्केट माफिया है वो डिसाइड नहीं करेगा कौन बेचेगा कौन नहीं बेचेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब थोड़ा सा क्रिटिसिज्म करते हैं हम किसका? Capitalism का। पहला पॉइंट देखिएगा, Marx offered the staunchest critic of capitalism. Capitalism का जो क्रिटिसिज्म है वो मार्क्स ने किया, ठीक है। अब देखिए Capitalism अभी तक हमने जो समझा है वो क्या है। अभी तक हमने Capitalism में समझा कि Capitalism एक ऐसा सोशल और इकोनॉमिक ऑर्डर है जिसमें एक व्यक्ति या एक ऑर्गेनाइजेशन, कोई एक मतलब कोई एक ऑर्गेनाइजेशन है, मान लीजिए वो एक, एक व्यक्ति द्वारा चलाई जा रहा है या एक ग्रुप ऑफ लोग पीपल द्वारा चलाया जा रहा है, लेकिन वो प्राइवेटली ओन्ड है, राज्य द्वारा ओन्ड नहीं है, ठीक है। वो जो भी प्रोडक्ट तैयार कर रहा है वो मुनाफे के लिए कर रहा है तैयार, और उसकी कोशिश है कि मुनाफा ज्यादा से ज्यादा हो, और वो जो भी प्रोडक्ट तैयार कर रहा है उसको वो ओपन मार्केट में बेचना चाहता है जहां पर कंपटीशन ज्यादा हो, ताकि उसको बेहतर से बेहतर दाम मिल सके, ठीक है। ये हम Capitalism में समझ गए। लेकिन अगर प्रॉफिट बढ़ाना ही एकमात्र एजेंडा है या काफी इंपॉर्टेंट एजेंडा है, सो दैट मींस प्रोडक्ट बनाने की जो कॉस्ट है, जो कॉस्ट प्राइस है, उसको कम से कम रखना पड़ेगा, तभी प्रॉफिट बढ़ेगा। और कॉस्ट प्राइस कम से कम कब होगी? जब लेबर है उसको कम से कम तनख्वाह दी जाए और लेबर से ज्यादा से ज्यादा काम कराया जाए। तो यही मार्क्स ने जो है वो Capitalism का क्रिटिसिज्म किया कि Capitalism की वजह से फायदा तो केवल कैपिटलिस्ट को हुआ, फायदा तो केवल सरकार को हुआ, किसी भी तरह की सरकार हो। जिन लोगों ने ज्यादा से ज्यादा काम किया, यानी कि जो लेबर्स हैं, उनकी तो केवल कमर टूटी। क्यों? क्योंकि इन कैपिटलिस्ट ने उन लेबर से ज्यादा से ज्यादा काम करवाया और उनको कम से कम जो है वो वेज प्रोवाइड करी। तो ये जो लेबर और वेज का जो कॉन्सेप्ट है, इसको ये जैसे जैसे Capitalism ने तूल पकड़ी, इसके खिलाफ आवाज उठती गई, ठीक है, इसको सोशलिस्टिक अप्रोच कहा गया।
लेकिन कार्ल मार्क्स ने जो अपने जो मतलब इन्होंने जो कृतियां तैयार करी, यानी कि जो दास, अ, कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो 1848 में जो लिखी गई, तैयार हुई मतलब या छापी गई इस तरह कहा जाए, तैयार तो पहले ही हो गई थी, पैसा नहीं था इनके पास छापने के लिए, ठीक है। इनके दोस्त ने जो है वो कार्ल मार्क्स का एक बहुत अच्छा दोस्त था, उसके पास पैसा था, उसने छपवा दी, राइट। सो यहाँ पर देख रहे हैं कैपिटलिज्म ने ही मदद करी एक्चुअली कम्युनिज्म की, तो कार्ल मार्क्स छप-, की किताब छपी और तब जाके पॉपुलर हुआ ये काफ़ी। अदरवाइज कार्ल मार्क्स को कोई सीरियसली नहीं ले रहा था। और कार्ल मार्क्स के टाइम कम पॉपुलर हुआ, कार्ल मार्क्स के मरने के बाद ज़्यादा पॉपुलर हुआ कम्युनिज्म की आइडियोलॉजी, दस कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, ठीक है। सो देखिएगा, Karl Marx offered staunchest critic of capitalism in his work Das Kapital, in which he argued that the owners of capital are dominant capitalist class or bourgeoisie and the working class or proletariat who does not own capital must live by selling their labor power in exchange for a wage. ठीक है, उसने क्लियर सी बात बोली कि जो कैपिटलिस्ट है वो मुनाफा ज़्यादा से ज़्यादा चाहता है और जो, जो वर्कर है उसके पास कैपिटल नहीं है तो वो क्या कर सकता है, वो केवल लेबर कर सकता है और लेबर के बदले उसको वेज मिलेगा और वो वेज कम से कम मिले। ये कोशिश है किसकी, कैपिटलिस्ट की। और कैपिटलिस्ट की जेब में कौन बैठी है, सरकारें। तो वेज कम से कम मिले इसके प्रति जो है वो आंखें बंद कर रखी है किसने, सरकारों ने। ठीक है, मैं इंग्लैंड की ही बात कर रहा हूं। According to Karl Marx, capitalism is based on the exploitation of workers by owners of capital. Under his theory of historical materialism, it represents just one of the stages in evolution of a society which would be overthrown as the workers gain class consciousness and take control over the state. ठीक है, अब यहाँ पर हिस्टोरिकल मटीरियलिज्म क्या है देखिए, कल मैं आपको अगले सेशन में, कल तो नहीं, अगले सेशन में मैं आपको आइडियलिज्म और मटीरियलिज्म का क्या कॉन्फ्लिक्ट है आपस में ये समझाऊंगा, ठीक है। लेकिन मैं आपको बिल्कुल बेसिक बात बताता हूं। मार्क्स ने एक बात कही कि ये जो कैपिटलिस्ट लोग हैं ये लेबर को परेशान करके, लेबर से ज़्यादा से ज़्यादा काम करवा के अपना मुनाफा बढ़ाए जा रहे हैं। तो 100 साल, 200 साल, 300 साल, 500 सालों में तो कम से कम लेबर की आंख खुलेगी, लेकिन सरकार कोशिश कर रही है कि ना खुले। अलग-अलग ओल जलूल आइडियाज, धर्म के मुद्दों में फंसाया हुआ है, ठीक है। किस एक्टर ने क्या किया, किस एक्ट्रेस ने क्या किया, किसने, मतलब समझ रहे हैं, मतलब उल जलूल ये जो चीज़ें हैं अन जो ज़रूरी नहीं है, according to Marx, according to Marx बता रहा हूँ, जो चीज़ें ज़रूरी नहीं है उनमें सरकार उलझा के रखेगी लेबर को या प्रोलेटरेट को या वर्किंग क्लास को, तब तक जब तक वो ये सवाल ना पूछना शुरू कर दें कि भैया इतना कैपिटल हम काम कर रहे हैं और सारा मुनाफा तुम क्यों उठा रहे हो।
ठीक है। और जब लेबर अपने इस, इस बेसिक आइडियोलॉजी को लेकर धीरे-धीरे कॉन्शियस अपना डेवलप करेगी, तब जो राज्य है उसका महत्व नहीं रह जाएगा, क्योंकि जो राज्य है अकॉर्डिंग टू कार्ल मार्क्स, जो राज्य है वो डिजाइंड ही है लेबर को एक्सप्लॉइट करने के लिए। जो स्टेट है वो डिजाइंड ही है, वो बेनेवोलेंट नहीं है। स्टेट जनता के लिए बेनेवोलेंट नहीं है, स्टेट डिजाइंड है कैपिटलिस्ट लोगों को मुनाफा कराने के लिए और लेबर्स को एक्सप्लॉइट करने के लिए। लेबर एक्सप्लॉइट होंगे तभी कैपिटलिस्ट को मुनाफा होगा, ठीक है। इसीलिए कार्ल मार्क्स जो है वो एक अलग तरीके की सरकार, और कार्ल मार्क्स कहते हैं कि स्टेट यानी कि स्टेट का जो बिहेवियर है, स्टेट का जो स्ट्रक्चर है वो चेंज होना चाहिए, यानी कि एक अलग तरीके की सरकार बननी चाहिए, जो कि हमें लेनिनिज्म, स्टालिनिज्म और फिर माओइज्म वहां सब में नजर आया, ठीक है। लेकिन वो कामयाब नहीं हो सका। पहुंचेंगे उस कंक्लूजन तक भी, क्यों कामयाब नहीं हो सका। कार्ल मार्क्स ने क्या कहा था और वहां पर कुछ और हुआ। कार्ल मार्क्स ने कहा कि मेरी जो आइडियोलॉजीज हैं वो इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन पर चलेंगी, जो डेवलप कर रहे हैं आप लोग यूज करेंगे फिर इस फंडे को। तो कम्युनिज्म को हमने थ्रू आउट जो कोल्ड वॉर है देखा है कि किस तरह यूज किया गया, ठीक है। खैर, यहां पर मार्क्स ने कहा है कि स्टेजेस ऑफ एवोल्यूशन कहा है इसको, राइट। मार्क्स ने कहा है कि लोगों को समझ आएगा कि धीरे-धीरे प्रोलेटरेट को समझ आएगा कि जो राज्य है ये सब हमारे लिए नुकसानदेह है, शक्ति जो है वो हमारे हाथ में ही होगी, ठीक है। तो उन स्टेजेस को भी आगे आने वाले सेशन में मैं आपको समझाऊंगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Many political thinkers shifted, shifted their poles between capitalism and communism. अब देखिए, Capitalism तभी, अब कई एक ये कॉमन एनालॉजी बनी हुई है कि Capitalism तभी है जब Communism है, यानी अगर आप Communism की बात नहीं करेंगे तो Capitalism की बात नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि Communism जो है वो विरोध कर रहा है, विरोध समझ रहे हैं, बिल्कुल बेसिक चीज है। मान लीजिए आपको गुस्सा आ रहा है, किसी कारण से आ रहा होगा ना, नेचुरली तो गुस्सा नहीं आएगा ना, यानी Communism रिएक्शन है और Capitalism एक्शन है, ठीक है। तो जो गवर्नमेंट्स हैं, जो रूलिंग बॉडीज हैं, जो एलिट्स हैं, जो डिक्टेटर्स हैं, फासिस्ट हैं, उन्होंने Capitalism और Communism दोनों का इस्तेमाल किया अपने इकोनॉमिक और political मुद्दों को सिद्ध करने के लिए, जो कि हमने देखा ही यूएसए ने Capitalism का यूज किया वर्ल्ड वॉर टू के बाद और यूएसएसआर ने Communism का। और मार्क्स ने जो कहा वो बातें धूमिल हो गई है। मार्क्स ने बहुत बढ़िया बढ़िया बातें कही हैं डस कैपिटल में, ठीक है। अगर आपको मौका मिले तो दस कैपिटल जरूर पढ़िएगा, अच्छी किताब है। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो भी अच्छी किताब है, बातें इसने बहुत सही लिखी हैं, लेकिन सवाल यही उठता है कि क्या वो प्रैक्टिकल है या नहीं है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी लिमिटेशंस हैं, आगे समझाऊंगा अभी आगे आने वाले सेशन में हम Communism को तीन चार सेशन में पढ़ेंगे Communism को, ठीक है।
सो मैनी political थिंकर्स जो है वो कम्युनिज्म और, अ, Capitalism में आपस में जो है वो बदलते रहे एक दूसरे को, as they deemed fit for their immediate society because the problems they faced differed from society to society. ठीक है, for example fascist opposed both international socialism and free market capitalism, arguing that their views represented third position. ठीक है, देखिए इटली, जर्मनी, इन लोगों ने अपने आप को, देखिए जर्मनी के, जर्मनी के एक साइड ब्रिटेन, फ्रांस यानी कि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, दूसरी साइड यूएसएसआर यानी कि कम्युनिस्ट इकोनॉमी। और जर्मनी कह रहा है कि मुझे दोनों का ही साथ नहीं चाहिए, वो कह रहा है कि तीसरी तरह की इकोनॉमी हम हैं। ये ट्रेडिशनल सेंट्रल बैंक्स की इकोनॉमी है, ये कम्युनिज्म में अपने जो है इनके गॉस बैंक्स जो है वो अपने खुद के डेवलप्ड है इनके, ठीक है, इनका खुद का सेंट्रल बैंक डेवलप्ड है। और जर्मनी कह रहा है कि ना ही मुझे Capitalism में जुड़ना है ना ही Communism में जुड़ना है, हम एक अलग तरीके का इकोनॉमिक ऑर्डर है, ठीक है, फासिस्ट। तो they claim to provide a realistic economic alternative that was neither laissez-faire fair capitalism nor communism. ठीक है, तो ये मैं आगे आने वाले सेशन में आपको बताऊंगा कि जो फासिस्ट रिजीम है उन्होंने कैसे एक रियलिस्टिक इकोनॉमिक जो है वो ऑल्टरनेटिव दिया। रियलिस्टिक इकोनॉमिक ऑल्टरनेटिव क्यों? रियलिस्टिक क्यों? क्योंकि वो ज्यादा से ज्यादा लोगों को मुनाफा देगा। देखिए हिटलर को सब जो है वो बुरा भला बोलते हैं, लेकिन हिट-, हिटलर की एक बात मुझे बहुत पसंद है, वो ये है कि हिटलर ने 1933 में चांसलर बना हिटलर, एक साल के अंदर, एक साल के अंदर हिटलर ने लाखों की संख्या में लोगों को रोजगार प्रोवाइड किया। वो कैसे? क्योंकि वो कैपिटलिस्ट और कम्युनिस्ट दोनों इकोनॉमी से बाहर ले आया था जर्मनी को। और यही तो सारा झगड़ा है कि तुम कैपिटलिस्ट इकोनॉमी से बाहर कैसे आए, पीटा जाएगा तुम्हें, ठीक है। तो हिटलर के द्वारा या हिटलर के साइड से भी जो है वो एक इस यानी कि जर्मेनिक पर्सपेक्टिव से भी इतिहास में आपको कभी पढ़ाऊंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं, थोड़ा सा बेसिक इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कम्युनिज्म का। कम्युनिज्म क्या है, ठीक है। अदरवाइज आगे आने वाले 2-3 सेशन तो स्पेसिफिकली कम्युनिज्म पर ही रहेंगे। पहला पॉइंट देखिएगा, widely accepted as contrast of capitalism. सबसे पहली चीज कम्युनिज्म, देखिए ये जो, आ, को किस तरह पुट किया जाए, बाइगमी, बाइगमी तो नहीं लेकिन अच्छा है या बुरा है, ठीक है, ट्रू है या फॉल्स है, राइट। ये जो पोल्स में हमें उलझा रखा है ना कि दो ही पक्ष होते हैं, अच्छा होता है या तो बुरा होता है, या तो गुड है या तो बैड है, या तो ट्रू है या तो फॉल्स है, या तो हीरो है या तो विलन है, या तो कैपिटलिज्म है या तो कम्युनिज्म है। ये जो दो में हमें फंसाया हुआ है ना, बाइगेटरी जो में जो हमें फंसा रखा है, ये समस्या है। क्योंकि कभी भी, क्योंकि ये एक्सट्रीमिज्म है और एक्सट्रीम जो है वो कभी भी, कभी भी एक्सट्रीमिज्म जो है वो कामयाब या प्रैक्टिकल नहीं है। Practicality lies somewhere in between. True and false are relative, ठीक है, good and bad are relative in terms. So capitalism को Communism का कंट्रास्ट मानना ये एक्चुअल डेफिनेशन नहीं रहेगी, लेकिन वाइडली एक्सेप्ट किया जाता है। क्यों? क्योंकि कैपिटलिस्ट राष्ट्रों द्वारा Communism को बदनाम करना जरूरी है, अदरवाइज उनका सिस्टम खत्म हो जाएगा। क्योंकि कैपिटलिस्ट राष्ट्रों का सिस्टम चला हुआ है लेबर या प्रोलेटरेट के एक्सप्लॉयटेशन पे, अकॉर्डिंग टू मार्क्स, ठीक है। और अगर Communism आ गया और जो Communism की जो आइडियोलॉजी है वो सिद्ध हो गई तो Capitalism खत्म हो जाएगा, तो जो एलिट्स हैं, जो Capitalism से जिन्हें फायदा है, उनका नुकसान हो जाएगा। तो दे मेड श्योर कि Communism बदनाम रहे। तो अगर Capitalism को वो हीरो दिखाते हैं तो Communism ऑटोमेटिकली क्या बन जाता है, एक विलन। और यही बाइगेटरी है, इन दो में ही हमें फंसाए हुआ, और ऐसा होता नहीं है, दो पक्ष नहीं होते, और भी पहलू होते हैं, ठीक है। Now Communism grew out of the socialist movements. कहां से निकला Communism? सोशलिस्ट मूवमेंट्स में of nineteenth century Europe and the critics of capitalism during the industrial revolution. जैसे जैसे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन तेजी हो, तेजी पकड़ती गई, वैसे वैसे लेबर्स की हालत खराब होती गई। जैसे जैसे लेबर्स की हालत खराब होती गई तो लेबर्स के राइट की बातें होना शुरू हो गई। जैसे जैसे लेबर्स की राइट की बातें होनी शुरू हुई तो सोशलिज्म जो है वो प्रमोट होने लगा, और सोशलिज्म प्रमोट होने लगा, उसका कंक्लूजन जो है वो निकलकर Communism 1848 में उसको दास कैपिटल जो है वो पब्लिश हो गई, या कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो पब्लिश हुआ, ठीक है। Almost among these critics were German philosopher, among होगा यहां पर, amongst, amongst these critics were the German philosopher Karl Marx and his associate Friedrich Engels या Engels, and their groundbreaking Communist Manifesto of 1848, the defining document of the movement, offered a new definition of communism and popularized the term. ठीक है, सो Communism को पॉपुलराइज किसने किया है? कार्ल मार्क्स ने। इसका मतलब ये नहीं है कि Communism की जो आइडियोलॉजी है वो पहले मौजूद नहीं थी। सोशलिज्म और Communism पहले भी क्या था, पॉपुलर था, लेकिन कार्ल मार्क्स की कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो से वो और मजबूत हुआ। और फ्रेडरिक एंगलिस मैंने आपको बताया था ना, ये वो कार्ल मार्क्स का दोस्त है जिसने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो छपवाने में कार्ल मार्क्स की कैपिटल मदद करी थी, यानी पैसा प्रोवाइड किया था उसे। अदरवाइज कार्ल मार्क्स के पास इतना पैसा नहीं था, भले ही वो एक, एक सक्सेसफुल लॉयर की फैमिली में पैदा हुए थे, लेकिन उनकी आइडियोलॉजीज की वजह से उनको घरेलू सपोर्ट ज्यादा नहीं था। ठीक है, next, communist thought, it also accredited to communist ideas back to ancient times, particularly in work of Pythagoras and Plato. अब देखिए, मैं आगे, आगे आने वाले सेशन में समझाऊंगा, अभी मैं केवल कम्युनिज्म की कुछ एक चंद लाइनें आपको समझा रहा हूं। ठीक है, कम्युनिज्म या कम्युनिस्ट लोग ये मानते हैं कि जो कम्युनिस्टिक या जो कम्युनिज्म की जो पूरी थ्योरी है ना, ये मॉडर्न टाइम्स की नहीं है, ये एंशिएंट टाइम से है। यानी जब इंसान कबीला बनाकर रहता था तो सारे जो रिसोर्सेज होते थे वो पूरे कबीले के ही तो होते थे। और कम्युनिज्म यही तो कहता है कि धरती के सभी रिसोर्सेज सभी लोगों के लिए है और सभी लोगों के फायदे में काम आने चाहिए। ठीक है, सो पाइथागोरस और प्लाटो की जो थ्योरी है वहां, वहां पर भी कम्युनिज्म नजर आता है, क्योंकि प्लाटो तो डेमोक्रेसी के खिलाफ बोलता था खुलकर। प्लाटो कहता था कि डेमोक्रेसी तो फेल हो चुकी है, सोक्रेट्स का चेला था, सोक्रेट्स भी खुलकर बोलता था कि डेमोक्रेसी फेल हो गई है ग्रीस की, डेमोक्रेसी की वजह से कोई भी वोट कर सकता है, सो जो आम नागरिक है वो पॉलिटिकली एक्टिव या मतलब पॉलिटिकली जो है वो एजुकेटेड नहीं है, political मैच्योरिटी उनके पास नहीं है, तो उनको मैनिपुलेट करना आसान है। इसीलिए जो है वो आम नागरिक, क्योंकि एंशिएंट टाइम में देखिए मॉडर्न में, मॉडर्न टाइम्स में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के दौरान कम्युनिस्ट या कार्ल मार्क्स किसके अपलिफ्टमेंट की बात कर रहे हैं? लेबर्स की। तो मेडिवल पीरियड में कौन पिस रहे थे? सर्फ्स। और एंशिएंट में कौन पिस रहे थे? स्लेव्स। तो स्लेव्स की राइट के लिए बात कर रहे थे प्लेटो, पाइथो, प्लेटो और पाइथागोरस। सर्फ्स के लिए जो बात करता था उसको एग्जीक्यूट कर दिया जाता था डार्क एजेस में, और लेबर्स के लिए आवाज उठाई सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट ने। ठीक है, या आवाज तो बहुत लोगों ने उठाई, उनको लेबल कर दिया गया सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट, फिर उनको कैपिटलिस्ट राष्ट्रों ने सिस्टमेटिकली जो है वो विलन घोषित किया और एक एक करके जो है वो एलिमिनेट किया दुनिया से। और प्रेजेंट डे में कोई प्राउडली ये नहीं बोलता कि मैं मार्क्सिस्ट हूं, मैं कम्युनिस्ट हूं, क्योंकि जो कॉमी फियर चलाया गया है यूएस के तो सिलेबस में ही यही दिखाया जाता है कि किस तरह कम्युनिस्ट लोगों ने, कम्युनिस्ट ने, ठीक है, किस तरह, देखिए यूएस में तो ऐसा सिलेबस चलता है, मैं आपको बताऊं, वहां पर साफ-साफ कम्युनिस्ट को जो है वो ईविल बताया जाता है कि कम्युनिस्ट की वजह से लाखों के हिसाब से लोग मरे।
डेफिनेटली मरे हैं, बात सच है, लेकिन कैपिटलिस्ट की वजह से भी तो मरे हैं ना, कैपिटलिस्ट की वजह से भी तो मर रहे हैं और बहुत बड़े लेवल पर मरे हैं। तो दोनों ही सिस्टम जो है वो इविल हैं, लेकिन वहाँ पर केवल Communism को इविल बताया जाता है, Capitalism को शानदार घोषित करा हुआ है उन्होंने कि Capitalism ने पूरी दुनिया को बचा कर रखा हुआ है। ठीक है, for instance it is argued that Plato's Republic described it in great detail a communist dominated society wherein power is delegated into hands of intelligent philosophers or a military guardian class and rejected the concept of family and private. देखिए, प्लाटो ने, सोक्रेट्स ने बहुत सारी बातें बोली, लेकिन लिखने का उनको समय नहीं मिला। समय तो बहुत था लेकिन उन्होंने लिखा नहीं। ठीक है, अब प्लाटो ने जो है वो सोक्रेट्स की कही हुई बातों को डॉक्यूमेंट भी किया और बहुत अच्छा उन्होंने विवरण दिया है अपनी पूरी फिलॉसफी का डायलॉग्स के माध्यम से। ठीक है, पोइट्री के माध्यम से नहीं, क्लियरली उन्होंने डायलॉग्स के माध्यम से दिया है। ठीक है, पॉलिटिकली भी खेला है। उन्होंने कहा है कि ये मैं नहीं बोल रहा, मेरे कर, ये मेरे कैरेक्टर्स बोल रहे हैं। जो भी मैं, अगर मैं सरकार को क्रिटिसाइज भी कर रहा हूँ तो मैं नहीं बोल रहा हूँ, मेरे कैरेक्टर्स कह रहे हैं। ठीक है, सो उन्होंने अपने लेखन में ये बताया है कि जो गवर्नमेंट है ना वो डेमोक्रेटिक होने के लिए तैयार नहीं है अभी, या जनता जो है वो डेमोक्रेसी के लिए रेडी नहीं है, क्योंकि जनता अभी बहुत गंवार है, अनपढ़ है। क्लियर बोला उन्होंने, जनता अनएजुकेटेड है डेमोक्रेसी के लिए, जनता जो है वो पॉलिटिकली एजुकेटेड नहीं है। जब तक जनता पॉलिटिकली एजुकेटेड नहीं होती तब तक राज्य जो है वो फिलोसोफर्स के हाथ में होना चाहिए। फिलोसोफर यानी ऐसे, यानी कि पॉलिटिकली एजुकेटेड लोगों के हाथ में होने चाहिए जिनको आर्मी का एक्सपीरियंस भी हो, यानी युद्ध भी करना जानते हो। ठीक है, और किसी एक व्यक्ति के पास नहीं, लेकिन एक ऐसी सभा के पास होना चाहिए जो कि political, जो कि political फिलोसफर्स हों और उनका चयन ना किया गया हो, उनको मतलब उनको डेमोक्रेटिकली इलेक्ट ना किया गया हो, लेकिन किसी टेस्ट के माध्यम से वो, मतलब इसमें यह नहीं एक्सप्लेन किया कि सिविल सर्विस एग्जामिनेशन होना चाहिए या किस तरह उन्हें सेलेक्ट करना है, लेकिन स्कूल थे, क्योंकि फिलॉसफी के स्कूल थे, वहाँ से जो उभर कर आएँगे, राइट, जो मतलब प्रूव करेंगे अपने आप को प्लाटो या प्लाटो के बाद जो भी टीचर्स रहेंगे उनको प्रूव करेंगे कि हम पॉलिटिकली जो है वो हम फिलोसॉफिकली काफ़ी इंटेलिजेंट हैं, इंटेलेक्चुअल हैं, उनको मौका दिया जाए राज्य चलाने का। ठीक है, आम जनता डिसाइड ना करे, क्योंकि जब आम जनता डिसाइड करेगी तो ऐसी शक्तियाँ, ऐसे लोग शक्ति में आएँगे राज्य चलाने के लिए जो कि केवल अपने फायदे के लिए काम करेंगे, जनता के फायदे के लिए काम नहीं करेंगे, राज्य के भले के लिए काम नहीं करेंगे। ठीक है।
और फैमिली और प्राइवेट नहीं होना चाहिए, यानी एक तो किंगडम नहीं होना चाहिए, राजा के हाथ में शक्ति नहीं होनी चाहिए, किसी राजा के हाथ में शक्ति होगी तो वो अपनी मर्जी से अपने लिए, यानी पूरे के पूरे स्टेट को डिजाइन ही करेगा कि राजा और उसकी फैमिली का भला हो और किसी का भला ना हो। ठीक है, नेक्स्ट चीज, in addition in sixteenth century English writer Thomas More portrayed a society, अब इन्होंने कविताएं लिखी, portrayed a society based on common ownership of property in his treatise Utopia. Thomas More ने यूटोपिया लिखा, जिसमें उन्होंने लिखा है, जिसमें Communism को डिफाइन किया है कि सारे रिसोर्सेज सभी लोगों के हैं और सभी किसी भी एक नेशन के रिसोर्सेज सभी लोगों के फायदे के लिए यूज होने चाहिए। Whose leaders administered it through application of reason. और रीजन की बात करिए थ्रू आउट एनलाइटमेंट पीरियड में और सिक्सटीन सेंचुरी रेनेसांस का पीरियड है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया है कि रेनेसांस के लोग रीजन की बात बहुत बढ़ चढ़कर करते थे, क्योंकि डार्क एजेस में रीजन का कोई मतलब ही नहीं था। डार्क एजेस में जो रीजन बता रहा है ना कि मान लीजिए डार्क एजेस में कोई बता रहा है कि चाँद जो है वो सूरज, ये पृथ्वी की परछाई पड़ रही है चाँद पे, इसलिए चाँद जो है वो घट घटता और बढ़ता है, उसको विच घोषित करके सूली पर चढ़ा दिया जाता था, जिंदा जला दिया जाता था। तो डार्क एजेस में इस तरह के चर्च के द्वारा क्राइम्स किए जाते थे। तो रीजन जो है वो थॉमस मोर ने पुट किया सामने, और बहुत सारे रीजन आ रहे थे राज्य कैसे चलना चाहिए, उसमें से थॉमस मोर ने कहा कि राज्य या एक राज्य की सभी जो संपत्ति है, जो भी एक, एक पूरे नेशन के अंडर जितनी भी प्रॉपर्टी है, वो सभी जनता में बराबर तौर पे, मतलब उस, उस प्रॉपर्टी का फायदा होना चाहिए सबको, ठीक है। तो ये Communism के लिए हमने कुछ Communism की बेसिक डेफिनेशन देखी, Communism क्या है, और एंशिएंट में और मिडिवल में हमने देखा कि कौन लोग जो है वो Communism को सपोर्ट कर रहे हैं या कम्युनिस्ट लोगों ने कहां-कहां से क्रेडिबिलिटी ढूँढने की कोशिश करी, ठीक है। अब आगे आने वाले तीन चार सेशन प्रॉपर Communism पर बेस्ड होंगे, जिसमें मैं आपको डिटेल में Communism समझाऊंगा। आई होप आपको Capitalism समझ आया होगा कि क्या है, और जैसे जैसे हम Communism समझते जाएँगे वैसे वैसे पैरेलल Capitalism भी चलता जाएगा, घबराइए मत, ठीक है। तो बहुत सारी गोलमोल बातें आज मैंने करी, वो धीरे धीरे क्लियर होंगी, क्योंकि और गोलमोल उन बच्चों को लग रही होंगी जो पहली बार मेरा वीडियो देख रहे होंगे या तो बहुत कम सेशंस देखे होंगे। इसीलिए मैं बार बार बोलता हूं कि पिछले सेशंस सभी देखिए, बहुत अनिवार्य हैं, ताकि ये गोलमोल बातों में से बहुत ठोस सेंस बनेगी। अगर आप रेगुलरली देख रहे हैं ना, तो इन गोलमोल बातों में से आज आपको इतनी ठोस सेंस मिली होगी ना, आंसर राइटिंग में बहुत मदद करेंगे वो, वो ठोस सेंस आपकी आंसर राइटिंग में बहुत ज़्यादा मदद करने वाली है, ठीक है। सो आज के सेशन को मैं यहाँ करता हूँ कंक्लूड। अगले सेशन में हम Communism को कंटिन्यू करेंगे। Communism में आगे आपको डिटेल में समझाऊँगा क्या है, मार्क्स कैसे जो है वो मार्क्स की शुरुआत हुई, कहाँ कहाँ मार्क्स ने पढ़ा, ये सारी चीज़ें हम मार्क्स के बारे में जानकारी लेंगे, मार्क्स पर किसका इन्फ्लुएंस था, फिर डस कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो को समझेंगे, उसमें क्या लिखा है, ठीक है। सो आज के सेशन को मैं यहाँ खत्म करता हूँ। मेरा नाम है विशाल चौहान, मिलेंगे आपसे आप अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, टेक केयर।